एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है फ्रेंड Teaching pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग हमारा bihar 7th PHASE शिक्षक भर्ती 2023 जो है उसके लिए एक आपकी महा मैराथन करने वाले हैं। अभी जो महा मैराथन है ना फ्रेंड्स, इसके अंदर में आप लोगों का general studies का जितना भी पार्ट है, चाहे वो आप लोगों का बिहार का जीके हो, चाहे वो इंडिया की हिस्ट्री हो, बिहार की हिस्ट्री हो, चाहे वो आप लोगों का जनरल साइंस हो, जनरल साइंस आप लोगों का मानसिक दक्षता या मानसिक, अ, जो, अ, आप लोगों की जांच के लिए क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, जिसको हम लोग रीजनिंग बोल सकते हैं साधारण भाषा के अंदर में, उसके क्वेश्चन हो, ये सारे ही क्वेश्चंस आप लोगों को आज के इस लेक्चर में करवाने वाला हूं। ये बहुत ही बढ़िया सेशन हो सकता है फ्रेंड्स आप लोगों के लिए। अगर आप लोगों ने इसको पूरा देख लिया तो आपके बहुत सारे क्वेश्चंस जो है एग्जाम के अंदर में सही हो जाएंगे। मैं आपको वहां पर मैं लल्लू पुच्चू वाले क्वेश्चन नहीं कराऊंगा जो बिल्कुल एकदम बस क्वेश्चन का आंसर बताया आगे बढ़ गए। एक्सप्लेनेशन के साथ में आप लोगों को मिलने वाला है। और आप लोग जानते हो फ्रेंड, जितने भी बच्चे यहाँ पर मैं हमारे साथ में जुड़े हुए हैं उनको पता है कि जब पढ़ाया जाता है यहाँ पर में तो एक्सप्लेनेशन के साथ में बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग के साथ में पढ़ाया जाता है। तो जितने भी लोग हमारे साथ में यहाँ पर में जुड़ चुके हैं उन सभी का स्वागत है। सभी को आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, ladies and gentleman, boys and girls, आप सभी का स्वागत है। जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ फ्रेंड, सेशन हमने स्टार्ट किया है और 800 से भी ज्यादा लाइक्स आप लोगों ने कर दी है। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद इतना ज्यादा प्यार देने के लिए। जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स इस सेशन को आप लोग जहां भी शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जहां जहां पर में भी आप लोग इस सेशन को शेयर कर सकते हो, जल्दी से इस सेशन को शेयर कर दीजिए। और जिन भी लोगों ने इस सेशन को लाइक कर दिया है फ्रेंड्स, उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही अपना प्यार जो है आप लोग देते रहोगे तो मैं आप लोगों को और ज्यादा मेहनत के साथ में पढ़ाता रहूंगा, पूरी एनर्जी लगा दूंगा। मेरे को सारे बच्चे लाइव चाहिए। आज हम लोगों ने जो है फ्रेंड्स 2000 क्रॉस करना है। मैं आप लोगों को इसकी पीडीएफ भी दूंगा और सभी लोग एक साथ शेयर कर दीजिए जल्दी जल्दी से। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि बिहार, अ, जो सेवन्थ फेज के जो Teaching pariksha के ऊपर में कोर्सेज आप लोगों को मिल रहे हैं फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन से पहले इसका रेट बहुत ही कम है। 999 के अंदर में आप लोगों को 6 महीने के लिए और 1499 के अंदर में आप लोगों को जो है वो एक साल के लिए मिल जाएगा। आप लोग seven six one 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 zero one one zero one इस नंबर पर कॉल करके आप लोग जानकारी हासिल कर सकते हो, या फिर फ्रेंड्स आप लोग Teaching pariksha ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो, जहां पर मैं आप लोगों को डायरेक्टली, अ, अ, ऑप्शन मिल जाएगा कि आप कैसे इसको सब्सक्राइब कर ले। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स पहले क्वेश्चन की तरफ में, लेकिन उससे पहले एक कोट आप लोगों के लिए। यहां पर मैं सभी लोग जो है फ्रेंड्स एक बार सभी लोग लाइक कर देंगे और अपने आप से पूछेंगे, अगर ख्वाब की ख्वाहिश है तो जागना सीखो, यूं आंख मूंद के सोने से कुछ नहीं होगा। अगर ख्वाब की ख्वाहिश है तो जागना सीखो, आंख मूंद के सोने से कुछ नहीं होगा। दिए दियों से जलाकर जमीन रोशन कर, दिए जमीन में बोने से कुछ नहीं होगा। और सबब तलाश करो अपने हार जाने का, क्यों क्यों पीछे रह गए, सबब क-, तलाश करो अपने हार जाने का, किसी और की जीत पे रोने से कुछ नहीं होगा। ठीक है, तो ख्वाब की ख्वाहिश है तो जागना सीखना पड़ेगा, आंख मूंद के सोने से कुछ नहीं होगा। फ्रेंड्स केवल आपके पास में कुछ दिन है, अगर आपने अगले 3 4 5 महीने अच्छे से मेहनत कर ली तो आने वाले आप लोगों के जो जितनी भी जिंदगी के साल है ना वो बदल सकते हैं, अच्छे बन सकते हैं। ये चीज याद रखना आप सभी लोग। पहला क्वेश्चन फ्रेंड्स, बिहार का राजकीय प्रतीक क्या है, बताइए जल्दी से इसका आंसर। सभी लोग कमेंट के अंदर में आग लगा देंगे, सभी के सभी लोग। 1000 से ज्यादा लाइक्स हो चुके हैं फ्रेंड, जल्दी जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए जितने लोग देख रहे हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है आज कि जितने लोग देख रहे हैं ना सभी के सभी लोग एक बार शेयर जरूर मार देंगे यार।
आज, क्योंकि आज हम लोगों ने मैक्सिमम करना है और ये बहुत बड़ा सेशन है आपका और बहुत इंपॉर्टेंट वाला है। बिहार का राजकीय प्रतीक क्या है, स्टेट सिंबल क्या है बिहार का, बोधि ट्री, स्वास्तिक सिंबल, ठीक है। वो यहाँ पर मैं देखिए फ्रेंड्स आप लोगों के ऑप्शन जो है वो थोड़े से ऊपर नीचे हो गए हैं, तो आप लोग इसको समझ लेना। यहाँ पर मैं हिंदी में आप लोग देखकर आंसर कर दीजिए ऑप्शन को, ठीक है। बिहार का राजकीय प्रतीक चिन्ह क्या है, तो बिहार का राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह जो है फ्रेंड्स, ये हिंदी में ऑप्शन ऊपर नीचे हो गए, बस इतना याद रख लेना। ये जो सी दिया है ना आप लोगों का, वो है आप लोगों का स्वास्तिक चिन्ह के मध्य में बोधि वृक्ष, सी, ठीक है। यहाँ पर मैं ये जो है ना आप लोगों का सी नीचे में आ गया, बस इतनी सी बात है। तो बिहार का चिन्ह क्या है मैं आपको दिखाता हूं, आप लोग थोड़ा सा यहां पर मैं जूम करके देख सकते हो फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ये है बोधि वृक्ष, आप इसको बोधि वृक्ष मानिए, और इसके बाजू में दो कितने, दो आपके स्वास्तिक चिन्ह आपको दिखाई देंगे। तो दो स्वास्तिक चिन्हों के बीच में एक बोधि वृक्ष, ये बिहार का राजकीय प्रतीक चिन्ह है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोगों से, बिहार का राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह क्या है, तो बोधि ट्री दो स्वास्तिक चिन्हों के बीच में। सिंपल सी बात है, एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर में पूछा जाने लायक आप लोगों का। बिहार की स्टेट फिश क्या है, स्टेट फिश ये याद रखना है आप लोगों ने, मंगूर है, मंगूर। मंगूर जो है फ्रेंड्स, इसके अंदर में बहुत ज्यादा प्रोटीन पाया जाता है और स्पेशली जो टीबी के मरीज होते हैं उन लोगों के लिए तो बहुत ही ज्यादा लाभप्रद होती है ये, ठीक है, खाने में। तो मंगूर जो है फ्रेंड्स ये स्टेट फिश है बिहार की, ये भी आप लोग याद रखोगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मंगूर वाला भी, ठीक है। कहा है मंगूर, ये देख सकते हो आप लोग मंगूर को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, आप लोगों को बताना है कि who was the first president of Bihar branch of Swaraj party. Swaraj party जो है आपकी, उसके बिहार ब्रांच के अध्यक्ष कौन थे, ठीक है, बिहार ब्रांच के। आप लोगों को पता है फ्रेंड्स, स्वराज पार्टी जो है आ, उसकी स्थापना की गई थी 1923 में। अब आपका स्वराज पार्टी का जो है ना बिहार से एक लेना देना है, कोई बता सकता है क्या लेना देना है? एक्चुअल में क्या हुआ था, ध्यान से समझना मेरी बात को, ठीक है। 1922 का सेशन इंडियन नेशनल कांग्रेस का कहां पर में हुआ था, पूरी हिस्ट्री बता रहा हूं आप लोगों को, पूरा क्रोनोलॉजी को समझना आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट, अपने आप में एक नंबर का क्वेश्चन। 1922 का इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ था बिहार में, गया में, गया में एक नंबर आप लोगों को मिल जाएगा यहां पर में। इसके अध्यक्ष कौन थे, तो चित्तरंजन दास इसके अध्यक्ष थे, चित्तरंजन दास, सी आर दास इसके अध्यक्ष थे। एक नंबर यहां मिल जाएगा आप लोगों को। यहां पर में क्या हुआ, झगड़ा हो गया था इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंदर में, और चित्तरंजन दास ने मोतीलाल नेहरू के साथ में मिलकर एक नई पार्टी बना ली थी, मोतीलाल नेहरू के साथ में मिलकर, ठीक है, मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर एक पार्टी बना ली जिसका नाम उन्होंने रखा था स्वराज पार्टी। चित्तरंजन दास इसके अध्यक्ष थे, प्रेसिडेंट थे, लेकिन ऑल इंडिया प्रेसिडेंट थे, पूरे भारत के प्रेसिडेंट। बात हो रही है बिहार शाखा का अध्यक्ष इसको किसको बनाया गया था, बिहार शाखा का, तो ये याद रखना है फ्रेंड्स आप लोगों ने, श्री कृष्ण सिन्हा, जो बाद में जो है आप लोगों के क्या बने, बिहार के पहले मुख्यमंत्री भी बने बाद में जाकर। तो ये जो है फ्रेंड्स स्वराज पार्टी के बिहार के अंदर में पहले मुख्यमंत्री थे। यहां पर मैं एक क्वेश्चन आप लोगों का बन गया, एक नंबर आपका बन गया। तो एक क्वेश्चन से देख सकते हो आप लोग कितनी सारी चीजें हमने निकाल ली है यहां पर में। 1922 का जो सेशन था आप लोगों का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का बिहार में हुआ था, गया के अंदर में। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला, ये आएगा आप लोगों का, देख लेना। अगर एग्जाम क्लियर करना है तो ये सेशन देखो, ठीक है। अगर जॉब चाहिए तो देखो यहाँ पर मैं, क्योंकि आप पूरा जॉब से रिलेटेड बताऊंगा आप लोगों को, जो जो एग्जाम में पूछने वाली चीज है। पूरा सेशन देख लो आज, आज मेहनत कर लो, आज प्रण ले लो कि पूरा सेशन देखेंगे और एग्जाम क्लियर करेंगे, क्योंकि ये सेशन के अंदर में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं जो आप लोगों के एग्जाम के अंदर में क्वेश्चन पूछे जाने वाले, ठीक है। ये याद रखना है आप लोगों को। तो ये याद रखना है, गया में चित्तरंजन दास इसके पहले अध्यक्ष थे ऑल इंडिया लेवल के ऊपर में, स्वराज पार्टी बिहार शाखा के श्री कृष्ण सिन्हा, ये याद रखना है आप लोगों ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम में पूछ सकते हैं आप लोगों से, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको सुपर डुपर इंपॉर्टेंट मार्क करो आप इस क्वेश्चन को, सुपर डुपर इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे आप सभी इस क्वेश्चन को। बताइए जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बताइए। जी हाँ, बहुत सारे लोगों ने ए आंसर किया था, लेकिन सब फिर पलटी मार गए, ठीक है। कोई बात नहीं फ्रेंड, देखो सीखने के लिए आए हैं, और जब सीखने के लिए आए हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि गलत होगा, और जब गलत होगा तो सीखेंगे भी उस चीज से। बताइए किस वर्ष बिहार टाइम्स का नाम बदलकर बिहारी कर दिया गया? अब ये बिहार टाइम्स क्या है? क्या सर इंग्लिश न्यूज़पेपर है ये? अरे मेरे लाल, मेरे हरे, मेरे नीले, ये बिहार टाइम्स जो है ना आप लोगों का, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वाला न्यूज़पेपर है, प्लीज इसको याद रखना आप लोग, ठीक है। बिहार टाइम्स वो न्यूज़पेपर था जिसकी स्थापना हुई थी 1903 में। कब हुई थी? 1903 में। और पता है क्यों हुई थी आप लोगों को? बिहार टाइम्स की स्थापना हुई थी बंगाल से बिहार को अलग राज्य बनाने के लिए। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है आप लोगों का फ्रेंड्स, ठीक है। बिहार टाइम्स की स्थापना हुई थी आप लोगों की बिहार को अलग राज्य बनाने के लिए। पटना से इसका जो है क्या किया जाता था, प्रकाशन किया जाता था। सच्चिदानंद सिन्हा और महेश नारायण, ठीक है, स्पेशली महेश नारायण इसके आ, वो थे मेन व्यक्ति थे जिन्होंने इसको स्टार्ट किया था। सच्चिदानंद सिन्हा भी उसके साथ में जुड़े थे, ठीक है। तो बिहार टाइम्स, ठीक है, महेश नारायण, महेश नारायण, यह याद रखना है आप लोगों ने, नारायण, महेश नारायण और सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा बिहार के, आपको पता है ना फ्रेंड्स, बिहार को अलग राज्य बनाने के लिए इनका बहुत बड़ा योगदान माना जाता है सच्चिदानंद सिन्हा का। तो ठीक है, तो ये याद रखना है, महेश नारायण और सच्चिदानंद सिन्हा, इन दोनों ने मिलकर बिहार टाइम्स की स्थापना की थी 1930 में, 1903 में, और 1906 में इसका नाम बदलकर उन्होंने बिहारी कर दिया था। बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इस क्वेश्चन को अगर आप लोगों ने छोड़ के गए और ये क्वेश्चन आ गया तो फिर पछताओगे बाद में। एक एक नंबर की लड़ाई है फ्रेंड्स, यहाँ पर में लड़ाई एक एक नंबर की है, ठीक है। और ये सारे पॉइंट पढ़ाऊंगा। बिहार टाइम्स 1903 के अंदर में लिख दो, कमेंट बॉक्स में सभी लोगों ने लिखना है यहाँ पर में। 1903 के अंदर में महेश नारायण और सच्चिदानंद सिन्हा ने इसको स्टार्ट किया था, पटना से इसका प्रकाशन होता था। 1906 में इसका नाम बिहार टाइम्स से बदलकर बिहारी कर दिया गया। याद रहेगा आप लोगों को ये चीज, इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है, इसीलिए बता रहा हूं आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आप लोगों के आपको बताना है साइंस का क्वेश्चन, ऑक्सीजन कैरिंग जो कैपेसिटी होती है हीमोग्लोबिन की, वो कौन कम कर देता है? आपके बॉडी के अंदर में आप सांस ले रहे हो, ठीक है, ऑक्सीजन अंदर गया, ऑक्सीजन आपके कण रोम रोम तक, जो आपकी सेल्स है, अलग अलग जो कोशिकाएं हैं, वहां तक पहुंचाने का काम कौन करता है? ऑक्सीजन को आपके कोशिकाओं में पहुंचाने का काम हीमोग्लोबिन करता है। हीमोग्लोबिन की जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी है, ऑक्सीजन को ले जाने की जो क्षमता है, उसको कम कर देता है कौन? वो करता है कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड, ये याद रखना है आप लोगों ने, कार्बन मोनोऑक्साइड, ये मोनो मतलब एक होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ। आप लोगों का ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ना, ये आपका आधा जला हुआ जो ईंधन है उससे प्रोड्यूस होता है, ठीक है। मान लीजिए कोई ईंधन है जो अच्छे से जला नहीं है तो उससे कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस हो जाएगा। तो ये याद रखना है, कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करता है ये देखिए, ऑक्सीजन क्या नॉर्मली ये आप लोगों का हीमोग्लोबिन है, ठीक है, ये बेचारा लेके जा रहा है ऑक्सीजन को अपने साथ में, ठीक है। अगर कार्बन मोनोऑक्साइड आपके बॉडी में घुस जाए तो वो क्या करेगा, ऑक्सीजन को ऐसे लात मार के भगा देगा, भग यहां से, चल निकल यहां से, ऐसे भगा देगा बेचारा हमारा ऑक्सीजन रोते रोते अपने मम्मी के पास जाएगा, मेरे को मार के भगा दिया, और कार्बन मोनोऑक्साइड खुद जाके बैठ जाएगा यहाँ पर में, ठीक है। तो ये याद रखना है फ्रेंड्स आप लोगों ने कि कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करता है, ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी को खत्म कर दे, कम कर देता है। यहाँ पर मैं आप लोग इसको देख सकते हो इस प्रकार से, नॉर्मल कंडीशन में ऐसा होगा और कार्बन मोनोऑक्साइड अगर आ जाए तो इस प्रकार से आप लोगों की सिचुएशन बनेगी। इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है, प्लीज इसको याद रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। और इसी वजह से कहा जाता है कि जब भी आप घर में कुछ जला रहे हो तो रूम को पैक करके सोना नहीं है, अदरवाइज पता चले कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत सारा बन जाए और आप लोग रात में मर जाओ रात में, ठीक है। In which year did Vasco da Gama land in Calicut, Kozhikode? तो देखिए फ्रेंड्स, कलीकट के अंदर में आया था सबसे पहले वास्को डी गामा। कहां पर में लैंड हुआ था? एक बार शेयर कर दो यार, लाइक एंड शेयर कर देंगे सभी लोग, जितने भी लोग देख रहे हैं ना, जल्दी से लाइक और शेयर का बटन दबा दो, मजा आ जाएंगे यहाँ पर मैं पढ़ाने में आप लोगों को, सभी के सभी। मेरे को अभी आप सभी लोगों से जो है यहाँ पर मैं चाहिए, आज आपके लिए इतनी मेहनत की है, ठीक है। कल लेक्चर इसलिए नहीं ले पाया था फ्रेंड्स क्योंकि फीवर था, ठीक है, दोनों लेक्चर नहीं ले पाया मैं, बारह बजे का भी और पांच बजे का भी नहीं ले पाया। आज भी रेस्ट करना था, लेकिन मैंने सोचा कि नहीं यार आज तो पढ़ाऊंगा बच्चों को पूरा का, क्योंकि प्रॉमिस कर चुका हूं। तो सभी लोग एक बार जल्दी से यार शेयर कर देंगे ताकि मेरे को भी लगे कि नहीं मेरी एनर्जी वेस्ट नहीं जा रही है। तो देखो फ्रेंड्स, यहां पर मैं कलीकट जो है आप लोगों को बता दूं, जिसको आज कोझीकोडे के नाम से जाता, जाना जाता है, कौन से राज्य में है ये बता देंगे आप लोग मेरे को। पहली बात तो स्टेट कौन से स्टेट में है और कब आया था वास्को डी गामा भारत के अंदर में। तो वास्को डी गामा जो है वो 1498 में आया था। कौन से देश से आया था वास्को डी गामा, ये क्वेश्चन मेरे को दिखा कल। वास्को डी गामा कौन से देश का था, ठीक है, कौन से देश का था Vasco da Gama? Vasco da Gama जो है फ्रेंड्स याद रखना है आप लोगों ने, ये पुर्तगाल का था, ठीक है, पुर्तगाल का था, ये पुर्तगाल का, पुर्तगाल से आया था, यूरोपियन कंट्री पुर्तगाल से। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। नाउ भारत का महान वृद्ध व्यक्ति किसको कहा जाता है? और ये क्वेश्चन पता है कहां पूछा है आप लोगों से? हेडमास्टर वाली जो एग्जाम हुई थी ना आप लोगों के हेडमास्टर की जो एग्जाम हुई थी उसमें जो BPSC ने लिया था, हेडमास्टर की एग्जाम, उसके अंदर में ये क्वेश्चन आया था। आप लोगों को एक्चुअल क्वेश्चन बता रहा हूँ जो एग्जाम में पूछा गया था आप लोगों का। मेरे को हिंदी में क्वेश्चन पेपर मिला, मैंने टाइप करवा दिया यहाँ पर मैं, क्योंकि वो थोड़ा ब्लर दिख रहा था आप लोगों का वो पेपर। तो भारत का महान वृद्ध व्यक्ति या ग्रेट, ठीक है, इंडिया का ग्रैंड ओल्ड मैन किसको कहा जाता है, grand old man of India, तो ये कहा जाता है फ्रेंड्स दादा भाई नौरोजी को, भारत का महान वृद्ध व्यक्ति। इनके बारे में अब मैं जानकारी आप लोगों को देता हूं। लुल्लू पुच्चू सा नहीं कराऊंगा यहाँ पर मैं कि बस बता दिया आंसर और आगे बढ़ गए। भाई हमारा जब हम लोग यहाँ पढ़ेंगे ना, Teaching pariksha पे आप लोग पढ़ रहे हो तो एग्जाम क्लियर करने के लिए पढ़ रहे हो, इतना याद रखना। मेरे बच्चों के सिलेक्शन के लिए मैं बहुत ज्यादा प्रतिबद्ध हूँ और पॉजिटिव हूँ कि मेरे बच्चों का सिलेक्शन होना चाहिए करके। तो देखिए friends, grand old man of India, ठीक है, grand old man of India, Bharat का महान वृद्ध व्यक्ति इनको कहा जाता है। एक नाम और से जाना जाता है इनको, ठीक है, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख देना, इंडियन ग्लैडस्टोन बोलते हैं इनको, इंडियन ग्लैडस्टोन, भारत का ग्लैडस्टोन। एक्चुअल में ग्लैडस्टोन जो है ना फ्रेंड्स, ये ये यूरोप का एक, बेसिकली ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था, ठीक है, नाइनटीन, एटीन नाइंटीज़ के अंदर में, एटीन नाइंटीज़ में ग्लैडस्टोन नाम के प्रधानमंत्री हुए थे। तो उनसे यहां पर मैं कंपैरिजन करते हुए इंडियन ग्लैडस्टोन उनको कहा जाता था, भारत का ग्लैडस्टोन। तो इंडियन ग्लैडस्टोन किसको बोलते थे, ये भी क्वेश्चन आया अगर तो आप लोग कर पाओगे, बाकी लोग जो लुल्लू पुच्चू क्वेश्चन करते हैं वो लोग नहीं कर पाएंगे, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स। इसके अलावा अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो ये बड़ौदा के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। बड़ो-, बड़ौदा रियासत जो थी वहां के प्रधानमंत्री के रूप में भी इन्होंने काम किया हुआ है। जो कलकत्ता में दूसरा सेशन हुआ था उसमें, ठीक है, उसके बाद में 1893 में लाहौर के अंदर में, और फिर 1906 में, मतलब कि टोटल तीन बार ये कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, तीन बार दादा भाई नौरोजी, तीन बार। एक आपको बात बता दूं फ्रेंड्स, इन्होंने क्या किया था, अ, ये जो है वो पहले व्यक्ति थे जो ब्रिटेन की पार्लियामेंट के अंदर में, अ, सदस्य बने। ब्रिटेन की पार्लियामेंट में, ब्रिटेन की संसद में सदस्य बनने वाले पहले व्यक्ति, पहले व्यक्ति, पहले भारतीय व्यक्ति या पूरे एशिया के पहले व्यक्ति जो ब्रिटेन की संसद में सदस्य बने थे। याद रखना है आप लोगों ने, दादा भाई नौरोजी जो है ये ब्रिटेन की संसद के सदस्य बन गए थे। कितनी बड़ी बात है, मानना पड़ेगा दादा भाई आपको, ठीक है। दादा भाई ब्रिटेन की संसद में जाकर सदस्य बन गए वो, ब्रिटेन की संसद में उस समय में, ठीक है, पहले भारतीय व्यक्ति थे, ये याद रखेंगे। इसके अलावा इनके, इनके अखबार का नाम क्या था, बहुत फेमस क्वेश्चन है यूपी, यूपीएससी के अंदर में, BPSC के अंदर में, और बहुत सारी जो, अ, कमीशंस होते हैं वो इस क्वेश्चन को बहुत ज्यादा तवज्जो देते हैं। रास्त गोफ्तार किसका न्यूज़पेपर था? रास्त गोफ्तार, इसको कमेंट में लिख के बताओ रास्त गोफ्तार किसका था। रास्त गोफ्तार जो है, ठीक है, रास्त गोफ्तार जो है फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप लोगों ने, इनका न्यूज़पेपर था, इन्होंने निकाला था, ठीक है। रास्त गोफ्तार लिख के बता दो एक बार मेरे को कमेंट में, देख लेते कितने लोग यहां पर मैं आंसर कर पाते। रास्त गोफ्तार क्वेश्चन पूछूंगा मैं आप लोगों से लास्ट में। Common name of ascorbic acid is, ascorbic अम्ल का सामान्य नाम क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल का सामान्य नाम क्या है?
1500 से ज्यादा लोग देख रहे हैं फ्रेंड्स यहाँ पर मैं, जल्दी जल्दी से एक बार इसको सभी लोग 1500 लोग एक साथ शेयर कर देंगे तो हमारा जो नंबर है वो बढ़ जाएगा यहाँ पर में। Ascorbic acid, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K, क्या कहा जाता है एस्कॉर्बिक एसिड का जो है कॉमन नेम क्या है? तो एस्कॉर्बिक एसिड, तो ये याद रखना है फ्रेंड्स, विटामिन सी को कहा जाता है आप लोगों का एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन सी को। ये क्वेश्चन बनता है एग्जाम के अंदर में, प्लीज याद रखना आप सभी लोग। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैं फ्रेंड्स अलग अलग नाम है। एस्कॉर्बिक अम्ल या एस्कॉर्बिक एसिड जो है ये विटामिन सी को कहा जाता है। अगर आपके बॉडी में विटामिन सी की कमी हो जाए तो कौन सा रोग होता है? अगर आपकी बॉडी में विटामिन सी की कमी हो जाए तो स्कर्वी नाम का रोग होता है, ये याद रखना है आपने, जिसमें मसूड़ों से खून निकलने लगता है आप लोगों का, मसूड़े कमजोर हो जाते हैं स्कर्वी में। तो विटामिन सी स्कर्वी नाम का रोग होता है अगर इसकी कमी हो जाए तो इसको एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है। विटामिन सी आप लोगों की इम्यूनिटी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के भी काम आता है, ये याद रखना है आप लोगों ने। रोग प्रतिरोधक क्षमता, रोग, ठीक है, प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के भी काम आता है ये रोग प्रतिरोधक क्षमता, विटामिन सी। इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है आप सभी लोगों ने। बाकी ये सारा का सारा आप लोगों को अगर चाहिए ना पूरी की पूरी लिस्ट, तो ये पूरी की पूरी लिस्ट आप लोगों को Teaching pariksha जो ऐप है इसके ऊपर में मिल जाएंगी फ्रेंड्स, ठीक है। Teaching pariksha ऐप के अंदर में आप लोगों ने जाना है, Teaching pariksha ऐप में जो बिहार का कोर्स है उसके अंदर मैं फ्री में मैं डाल दूंगा, वैसे वो पेड कोर्स है लेकिन उसमें मैं आप लोगों के लिए पीडीएफ डाल दूंगा, ठीक है, वहां पर मैं आप लोग देख सकते हो। नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए और बताइए कि इसका आंसर क्या होगा आप लोगों का। देखिए ये क्वेश्चन जिसने कर लिया ना, मतलब उसके कितने चार क्वेश्चन करेक्ट हो जाएंगे यहां पर मैं, जिस व्यक्ति ने इस क्वेश्चन को कर लिया उसके चार क्वेश्चन करेक्ट हो जाएंगे, चार क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन भाई मैं आपको चैलेंज करता हूं कि इस क्वेश्चन को सही करके बता दो, मान जाएंगे आप लोगों को। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इंटरेस्टिंग सा भी क्वेश्चन है आप लोगों का। आपको बताना है कि क्या किन, कौन सी कौन सी जोड़ियां सही से लगी है, कौन सी जोड़ी सही से लगी है। श्री कृष्ण सिंह को बिहार केसरी बोला जाता है, अनुराग नारायण सिन्हा को जो है बिहार विभूति बोलते हैं, ठीक है, जयप्रकाश नारायण को राष्ट्रकवि बोलते हैं, रामधारी सिंह दिनकर को लोकनायक बोलते हैं। बताइए जल्दी से क्या है यहां पर मैं। अरे भाई इसका आंसर देखो, श्री कृष्ण सिंह जो है इनको बिहार केसरी बोला जाता है, ये तो बिल्कुल सही है आप लोगों का, ठीक है। अनुराग नारायण सिन्हा को बिहार विभूति बोलते हैं, ये भी आप लोगों को याद रखना है, बिल्कुल सही है आपका, ठीक है। ए और बी जो है वो बिल्कुल सही है। अनुराग सिन्हा, अनुराग नारायण सिन्हा जो है इनको बिहार विभूति बोलते हो आप लोग। लेकिन जयप्रकाश नारायण को राष्ट्रकवि नहीं बोला जाता, ये लोकनायक कहा जाता है इनको, जयप्रकाश नारायण को लोकनायक। और रामधारी सिंह दिनकर को बोला जाता है राष्ट्रकवि, ये याद रखना है, उल्टा सीधा दिया हुआ है आप लोगों का ये, ठीक है, ऊपर और नीचे दे दिया गया है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स ये सी और डी आपके गलत है, लेकिन ये दोनों तो सही है ना, दो सही है आपके, तो आंसर होगा more than one of the above, ठीक है, एक से अधिक, more than one of the above, एक से अधिक, तो आंसर आपका ई होने वाला है, ई। कितने लोगों ने ई आंसर लगाया था मेरे को हाथ ऊपर करके बताओ जल्दी से। जी हाँ सर, ई आंसर लगाया था हम लोगों ने, जल्दी जल्दी से बताइए आप लोग कि ई आंसर लगाया था।
ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वितीय मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? ये आपको पढ़ाया था मैंने, जिस बच्चे ने मेरे से पढ़ा है उसको याद होगा कि ये क्वेश्चन पढ़ाया हुआ है आप लोगों को। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वितीय मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, दूसरे नंबर के, क्योंकि पहले नंबर वाला फ्रेंड्स बहुत सारे लोगों को पता है, वैसे मैं फिर से रिवाइज भी करा दूंगा, लेकिन आप लोगों को करा रहा हूं मैं एग्जाम लायक का कि भाई एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है आप लोगों से, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वितीय मुस्लिम अध्यक्ष थे फ्रेंड्स रहमतुल्लाह एम सयानी, रहमतुल्लाह एम सयानी, ठीक है। पहले थे बदरुद्दीन तैयब जी, फर्स्ट नंबर के, फर्स्ट नंबर के बदरुद्दीन तैयब जी थे 1887 के अंदर में, ठीक है। और 1896 के अंदर में, अठारह सौ छियानवे के अंदर में रहमतुल्लाह एम सयानी बने थे। ये सेशन कहाँ हुआ था? कलकत्ता में हुआ था। इस सेशन की कोई खास बात बता सकते हो आप लोग मेरे को? कोई एक खास बात इस सेशन की पढ़ाया था आप लोगों को? इस सेशन की खास बात ये थी फ्रेंड्स कि पहली बार यहां पर मैं आप लोगों का वंदे मातरम सॉन्ग गाया गया था। वंदे मातरम, वंदे मातरम सॉन्ग पहली बार इसी में गाया गया था नाइनटीन एटी, एटीन नाइंटी सिक्स के अंदर में, कलकत्ता सेशन में रहमतुल्लाह एम सयानी के अंदर में। ये दूसरे मुस्लिम अध्यक्ष थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, पहले थे बदरुद्दीन तैयब जी, ठीक है। याद रखना आप लोग, ये एग्जाम लायक क्वेश्चन है जो आप लोगों को करा रहा हूं। अगर एग्जाम क्लियर करनी है तो ऐसे क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि 1886 के अंदर में जो दूसरा सेशन हुआ था, दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष थे उसके। जो तीसरा सेशन था थर्ड नंबर का, थर्ड नंबर का, उसमें पहली बार किसी मुस्लिम को अध्यक्ष बनाया गया था, सैयद बदरुद्दीन तैयब जी को, ठीक है, पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे ये। अच्छा एक और चीज, अगर मैं आपसे पूछूं कि पहले विदेशी व्यक्ति कौन थे, पहले विदेशी, फर्स्ट विदेशी या पहले अंग्रेज अध्यक्ष इन, इंडियन नेशनल कांग्रेस के, लिख दो आप लोग, आप लोग लिखो, ये देखो और आप लोग लिखो कमेंट बॉक्स में, मैं चाहता हूं आप लोग लिखो, ठीक है। जॉर्ज यूल पहले विदेशी अध्यक्ष या अंग्रेजी अध्यक्ष, अंग्रेज इंडियन नेशनल कांग्रेस के, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, ऑप्शन एलिमिनेशन के काम में आएगा। अभी थोड़ी देर के अंदर मैं आप लोगों को इसका प्रूफ दिखाता हूं मैं, थोड़ी ही देर के अंदर में, ठीक है। Now which vitamin is fat soluble vitamin, कौन सा वाला जो है वो वसा के अंदर में घुलनशील है, तो वसा के अंदर में घुलनशील वाला विटामिन कौन सा है इनमें से, ये आप लोग बताएंगे। दो प्रकार के विटामिन होते हैं फ्रेंड्स, एक होते हैं आप लोगों के वाटर सॉल्यूबल जो जल में घुलनशील होते हैं, और कुछ होते हैं जो वसा में घुलनशील होते हैं। तो जो आपके वसा में घुलनशील वाले जो विटामिन हैं आप लोगों के वसा के अंदर में, वो कौन से हैं? देखिए केवल बी और सी, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, बी और सी ये पानी में घुलते हैं, पानी के अंदर में, बाकी के सारे के सारे आप लोगों के क्या होते हैं, सारे के सारे आप लोगों के जो है वो फैट में सॉल्यूबल होते हैं। तो बी और सी ये याद रखना है आप लोगों ने, बी और सी। अब सर यहां पर मैं तो आप लोग आपका एक और दे दिया गया है, ठीक है, तो ये कैसे हम लोग करेंगे यहां पर मैं फिर बी और सी। तो मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि राइबोफ्लेविन जो है आप लोगों का ना, ये जो राइबोफ्लेविन है ये विटामिन बी ही है, vitamin B two, vitamin B two है ये। थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए आप लोगों को दिया था, अब ये आपको बताता हूं कि कैसे करना है आप लोगों ने। तो विटामिन बी और सी जो है वो आप लोगों का फैट सॉल्यू, आप लोगों के वाटर सॉल्यूबल होते हैं। तो फैट सॉल्यूबल है आप, वाटर सॉल्यूबल है आप लोगों के, तो सी जो है आप लोगों का क्या हो जाएगा यहाँ पर में, ये हो जाएगा आंसर हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा आप सी जो है ये भी आप लोगों का, just a second, B C और ये बी आप लोगों का, ये वाटर सॉल्यूबल है, तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, option number A, okay, option number A is the answer. ध्यान से समझना आप लोगों ने क्या किया है यहाँ पर में, आपसे फैट सॉल्यूबल पूछा था आप लोगों से, फैट सॉल्यूबल, तो विटामिन बी और विटामिन सी जो है आप लोगों के क्या होते हैं, ये वाटर में घुलते हैं, वाटर में, तो ये वाला तो वाटर में घुलेगा, ठीक है, सी वाला भी वाटर में घुलेगा, और राइबोफ्लेविन जो है आप लोगों का, राइबोफ्लेविन ये है आपका विटामिन बी टू, ये भी वाटर में ही घुलेगा, वाटर में। आपसे फैट वाला पूछा है तो आंसर होगा विटामिन ए, समझा आप लोगों को, vitamin A, C is the correct answer. अब आप लोग ध्यान से समझो, आप लोग ये देखो, आप लोग ये पूरी की पूरी लिस्ट, जल में घुलनशील, types of water soluble in vitamin B और सी, ठीक है, बी के भी अलग अलग प्रकार होते हैं, वो आप लोगों को लिस्ट दे रहा हूं मैं अभी। जो फैट में सॉल्यूबल होते हैं विटामिन, ठीक है, कीड़ा, के ए डी ए, कीड़ा आप लोग याद रख सकते हो, के ए के ई डी ए, के ई डी ए, ये आप लोगों के फैट में सॉल्यूबल होते हैं, फैट के अंदर में जो वसा होता है उसके अंदर में। तो अब आप लोग यहां पर में देखिए कि विटामिन ए जो है ना आप लोगों का किसमें घुलनशील होता है, आप लोग बताते जाएंगे मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर में, जल्दी जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर में। विटामिन ए जो है आप लोगों का ये वसा के अंदर में घुलनशील होता है, इसको रेटिनॉल कहा जाता है, रेटिनॉल कोई लिख के बता सकता है कमेंट बॉक्स में मुझे, विटामिन ए को क्या कहा जाता है? रेटिनॉल। आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है आप लोगों का फ्रेंड्स, अलग अलग स्रोत है इसके, दूध, मक्खन, दही, अंडा, यकृत, मछली, इसके अंदर में पाया जाता है। अगर इसकी कमी हो गई तो कॉर्निया जो आपकी आंख होती है ना उसके अंदर में प्रभाव डालता है, आपकी रोशनी कम हो सकती है। प्लस रतौंधी बहुत ही फेमस वाला क्वेश्चन बनता है इसके अंदर में, नाइट ब्लाइंडनेस बोला जाता है इसको, नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस, या फिर जो रात में देखने में आप लोगों की अक्षमता हो जाती है वो हो जाता है इसके कारण, विटामिन ए की कमी के कारण। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का, ठीक है। नेक्स्ट विटामिन डी, इसको कैल्सीफेरॉल बोला जाता है। कैल्शियम जो है ना फ्रेंड्स, इसको अगर कैल्शियम अगर आप लोगों को चाहिए आपकी बॉडी के अंदर में तो विटामिन डी आप लोगों को लेना पड़ेगा, ठीक है। विटामिन डी, कैल्शियम, वो एक ऐड आती थी ना, कौन सी वाली ऐड आती थी, किसी ने देखी है क्या? एक ऐड आती थी जिसमें क्या इसको दूध का कैल्शियम मिलता है? नहीं मिलता, इसको विटामिन डी युक्त जो है बॉर्नविटा पिलाइए अपने बच्चे को तो उसको कैल्शियम भी मिलेगा, ठीक है। देखो प्रमोशन कर डाला उन्होंने यहाँ पर, मैं मस्त पैकी अपना, ठीक है। विटामिन डी, तो विटामिन डी जो है फ्रेंड्स वो कैल्शियम के साथ में उसकी बहुत अच्छी दोस्ती है, बहुत इनकी घुल आ, मतलब मेल जोलता है इन लोगों की। तो विटामिन डी और कैल्शियम बहुत बार साथ में रहते हैं, इसी वजह से इसको कैल्सीफेरोल भी बोला जाता है, ठीक है, calciferol. Vitamin E tocopherol, vitamin K naphthoquinone, naphthoquinone vitamin की अगर चोट लगी आप लोगों को तो आपका रक्त रक्त बहते रहेगा अगर विटामिन की, के की कमी रहेंगी तो आप लोगों की। बाकी फ्रेंड्स ये पूरी की पूरी जो लिस्ट है ना आप लोगों की, ये मैं आप लोगों को पीडीएफ में प्रोवाइड करूंगा और इस पर सारे क्वेश्चंस भी करवाने वाला हूँ, ठीक है। क्या आप लोग करना चाहते हैं ये सारे क्वेश्चंस? तो मुझे बताइए, एक एक करके सारी चीजें याद करवा दूंगा आप लोगों को, ठीक है, सारे के सारे याद करा दूंगा। इंग्लिश के अंदर में लिस्ट चाहिए, इंग्लिश में भी आप लोगों को मिलेंगी पूरी की पूरी लिस्ट, पूरी लिस्ट। एक बार जल्दी से लाइक एंड शेयर कर देंगे सभी लोग एक साथ पहले तो। Now friends, which district has the highest population density in Bihar? Bihar के अंदर में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी कहां पर है? वैसे मेरे को बताओ कि बिहार की पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है? पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब होता है कि हर एक किलोमीटर के बक्से में कितने लोग रहते हैं, एक किलोमीटर के बक्से में कितने लोग रहते हैं, ठीक है, एक स्क्वायर किलोमीटर के अंदर में। तो अगर मैं पूरे बिहार की बात करूं आप लोगों से तो 1106 है आप लोगों का, 1106, ठीक है, 1106 बिहार की। उसमें से भी सबसे ज्यादा आप लोगों को कहां पर में मिलेंगी पॉपुलेशन डेंसिटी, जनसंख्या घनत्व, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को ये एक मैप है पूरा का पूरा और ये बहुत ही बढ़िया मैप है। आप लोग यहाँ पर मैं देख सकते हो कि अगर आप लोगों से बोला जाए कि सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व कहाँ पर में, सबसे अधिक कहाँ पर में है, तो ये सारा आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएगा। तो सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व, ठीक है, 1880, ये शिवहर जिले के अंदर में, जो आपका सबसे छोटू सा जिला है, सबसे छुटका है आप लोगों का, सबसे छुटका, उसी में सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व है। घनत्व का मतलब होता है कि कम जगह में ज्यादा लोग, घनत्व मतलब कम जगह में ज्यादा लोग, कम जगह में ज्यादा लोग। तो जनसंख्या, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व शिवहर जिले के अंदर में, सबसे छोटा जिला भी है आप लोगों का। अगर आप लोगों से बोला जाए कि सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहां पर में है, ठीक है, सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहां पर में है, तो आप लोग बताएंगे कहां पर में है, कैमूर के अंदर में। यहां पर मैं आप लोग देखिए कैमूर के अंदर में है सबसे कम जनसंख्या घनत्व। मैं मैप को जूम करके दिखाऊं, एक बार लाइक कर देंगे आप सभी लोग जितने भी 1800 लोग देख रहे हैं जल्दी जल्दी से। देखिए फ्रेंड्स यहां पर मैं, ये देखिए आप लोगों का शिवहर, आजा मेरे भाई, क्यों शर्मा रहा है, अपने ही लोग हैं, आजा। अरे नहीं आ रहा है, क्या हुआ है इसको, शर्मा रहा है पगला, ठीक है। तो शिवहर जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व इसके अंदर में, ठीक है। कैमूर तू आएगा बच्चों के सामने, अच्छा तू भी नहीं आएगा, ठीक है कोई बात नहीं, मैं तेरे को लेकर आता हूँ, आजा आजा, ठीक है। लड़के, लड़की थोड़ी है तू, तेरे को लड़के देखने वाले आए हैं तो शर्मा रहा है। देखो कैमूर जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व जो है 448 आप लोग, 488 आप लोगों का, ये आप लोगों को मिलेगा कैमूर के अंदर में, ठीक है। कैमूर आप लोगों का क्या है, सबसे पश्चिमी जो है वो जिला है आप लोगों का, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। ओके चलो, तो हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी जो है आप लोगों का शिवहर के अंदर में है, ठीक है, शिवहर के अंदर में। और वही अगर मैं बात करूं आप लोगों से फ्रेंड्स की बिहार राज्य की सबसे कम जनसंख्या घनत्व 488 आप लोगों को मिलेगा कैमूर के अंदर में। दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है। जल्दी से फ्रेंड्स 1600 लाइक्स हो चुके हैं यहाँ पर, मैं जल्दी जल्दी से 2000 के पार आप लोगों ने पहुंचाना है। हिंदी में देखना है, हिंदी में देख लो, ठीक है, आप लोगों को मिल जाएगा पूरा का पूरा ये। और मैं आपको बता दूं Teaching pariksha कोर्स के अंदर में भी ऐसे ही आप लोगों को पूरा ए टू जेड आप लोगों को क्लियर करवा रहा हूं टॉपिक वाइज आप लोगों का, ताकि आपका जॉब की जो है वो सुनिश्चित किया जा सके आपकी जॉब को।
कौन सा विटामिन है जिसको आप फॉलिक एसिड के नाम से जानते हो? एक हिंट दूं आपको, महिलाएं जो है इसका इस्तेमाल अच्छे से करती है फ्रेंड, डॉक्टर जो है इनको महिलाओं को देता है क्योंकि उनको जरूरत पड़ जाती है कई बार, ठीक है, फॉलिक एसिड की। तो बताइए आप लोग, फॉलिक एसिड जो है, ठीक है, तो फॉलिक एसिड जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है, फॉलिक एसिड की इस तरह की टैबलेट आती है, डॉक्टर्स कई बार महिलाओं को लिख कर देता है क्योंकि महिलाओं को एनीमिया हो जाता है, एनीमिया खून की कमी हो जाती है महिलाओं के अंदर में, ठीक है, कुछ नेचुरल कारण है उसके, ठीक है, उसके कारण जो है महिलाओं के अंदर में जनरली एनीमिया देखा जाता है, खून की कमी हो जाती है, और इस वजह से जो है फ्रेंड्स विटामिन बी नाइन या फिर फॉलिक एसिड की जो गोलियां है वो दी जाती है आप लोगों को। तो याद रखना है आप लोगों ने कि एनीमिया के अंदर में अगर खून की कमी हो गई है तो डॉक्टर आपको विटामिन बी नाइन की गोलियां दे सकता है, इसको फॉलिक अम्ल बोला जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट प्लीज याद रखेंगे आप सभी लोग, जल्दी से एक बार लिख दो, फॉलिक एसिड या फॉलिक अम्ल बी नाइन, फॉलिक अम्ल बी नाइन, फॉलिक अम्ल बी नाइन, याद रखना है आप सभी लोगों ने, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं, ठीक है। जी हाँ सर, कैसे भी बी एस टेट पास करा दीजिए, सी टेट पास कर करके अब इज्जत दाव पे लग गई है, तो बिल्कुल इज्जत दाव पे लग गई है तो इज्जत के लिए आप बहुत ज्यादा मेहनत, देखो अगर विराट सफलता चाहिए ना तो विराट उद्यम मचाना पड़ेगा, और वही चीज हम लोग मचा रहे हैं। मैं एक एक करके सारी चीजें आप लोगों को याद करा दूंगा। जैसे विटामिन ए रेटिनॉल कहा जाता है, एक बार लिख दो इसको, मैं सारे याद कराऊंगा। विटामिन ए को रेटिनॉल कहा जाता है, एक बार कमेंट में लिख दो आप सभी लोग, ठीक है, सारे के सारे। देखो नाइन फिफ्टी फोर हो गए फ्रेंड्स, अगर सारे नौ साढ़े सारे के सारे साढ़े नौ सौ लोग अगर एक साथ शेयर कर देंगे ना तो हमारा दो हज़ार क्या बहुत ज़्यादा पच्चीस सौ छब्बीस सौ भी क्रॉस कर देंगे हम लोग जल्दी से, ठीक है। तो विटामिन बी नाइन जो है फॉलिक एसिड कहा जाता है, ये याद रखना है आप लोगों ने। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, बिहार से प्रकाशित होने वाला पहला हिंदी दैनिक कौन सा था? यह भी क्वेश्चन बन सकता है, बिहार से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों का। बिहार से प्रकाशित होने वाला पहला हिंदी दैनिक, बिहार से प्रकाशित होने वाला पहला हिंदी दैनिक कौन सा था, बताइए जल्दी से। वेरी गुड फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया। यहां पर मैं देखो बात हो रही है हिंदी अखबार की, तो हिंदी अखबार जो पहला था वो था फ्रेंड्स आप लोगों का बिहार बंधु, बिहार बंधु, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। बिहार बंधु जो है ये पहला अखबार था आप लोगों का जो इससे इससे आप लोगों का प्रकाशित हुआ था यहां से, ठीक है। ये हुआ था आप लोगों का अठारह सौ बहत्तर के अंदर में, 1872 के अंदर में पटना से प्रकाशित हुआ था बिहार बंधु। लेकिन अगर मैं बात करूं आप लोगों से फ्रेंड्स पहले इंग्लिश अखबार की, फर्स्ट अखबार या पहला इंग्लिश अखबार, पहला newspaper of Bihar, first newspaper of Bihar, तो वो क्या होगा आप लोगों का? बिहार हेराल्ड, ठीक है, बिहार हेराल्ड नाम था उसका नाम, ये याद रखना है आप लोगों ने, बिहार हेराल्ड उसका नाम था, हेराल्ड, बिहार हेराल्ड। ये उससे भी पहले हुआ था, एक साल पहले 1871 के अंदर में। तो पहला न्यूज़पेपर था बिहार हेराल्ड, और पहला न्यूज़ हिंदी न्यूज़पेपर बोले तो बिहार बंधु। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो बिहारी नाम का न्यूज़पेपर है आप लोगों का, इसको क्या कहा जाता था पहले? ठीक है, आप लोगों का इसको बिहार टाइम्स बोलते थे आप लोग, बिहार टाइम्स अभी पढ़ा था ना हम लोगों ने थोड़े देर पहले, बिहार टाइम्स बोला जाता था इसको पहले, बिहार टाइम्स। ये 1903 में इसकी स्थापना हुई थी, बाद में इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया था गया था 1906 में, 1906 में इसका नाम बिहारी कर दिया गया था। ये आप लोग जो अगर पूरा लेक्चर ध्यान से देखोगे तो आप लोगों को याद हो जाएगा सारी की सारी चीजें, ठीक है। चलिए, तो आंसर आप लोगों को ऑप्शन नंबर ए होगा फ्रेंड्स, बिहार बंधु 1872 के अंदर में बिहार से प्रकाशित होने वाला पहला हिंदी न्यूज़पेपर बिहार का, बिहार का पहला हिंदी न्यूज़पेपर, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स, बिहार का पहला अंग्रेजी न्यूज़पेपर कौन सा था, ये क्वेश्चन अगर आप लोगों से आ जाए तो आप लोग मेरे को बताओ कि इसका आंसर क्या होगा। बिहार का पहला अंग्रेजी अखबार कौन सा था, अंग्रेजी अखबार, ठीक है, बताओ जल्दी जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। वेरी गुड। अब भी आप लोगों को जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने बताया आप लोगों को कि पहला जो न्यूज़पेपर था आप लोगों का जो इंग्लिश में प्रकाशित हुआ था यहाँ पर में, तो वो क्या हो जाएगा, बिहार हेराल्ड हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है, बिहार हेराल्ड आप लोगों का इंग्लिश के अंदर में प्रकाशित होने वाला पहला न्यूज़पेपर, ठीक है। चलिए, ये याद रखना इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, इंग्लिश के अंदर में प्रकाशित होने वाला पहला न्यूज़पेपर आप लोगों का। नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। आप लोगों के नेक्स्ट का आंसर आप लोगों को दिख रहा है तो जस्ट मैं आंसर को हटा देता हूँ यहाँ पर मैं, ताकि आप लोग जो है अच्छे से आंसर कर सके, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। आप लोगों के आपको बताना है which of the following states of India has the longest coast line, सबसे बड़ी कोस्ट लाइन, सबसे बड़ी तटरेखा किसकी है, सबसे बड़ी तटरेखा किसकी है ये बताइए आप लोग, जल्दी जल्दी से बताइए आप सभी लोग, सबसे बड़ी तटरेखा किसकी है, तटरेखा। तो बिहार में निम्नलिखित राज्यों में से किसकी सबसे बड़ी तटरेखा है, सबसे लंबी तटरेखा है, महाराष्ट्र की, आंध्र प्रदेश की, केरल की या गुजरात की? तो राज्यों के अंदर में अगर मैं बात करूं आप लोगों से तो गुजरात की है, ठीक है। तो गुजरात के अंदर में सबसे बड़ी तटरेखा ये जो है ना आपकी समुद्री तटरेखा। बिहार की तटरेखा कितनी है बता सकते हैं आप लोग? बिहार की तटरेखा कितनी है, कितने किलोमीटर की है, कोई गेस करो। बिहार की समुद्री तटरेखा कितनी बड़ी है?
चौदह सौ किलोमीटर। हाँ मतलब भाई बिहार के पास में तटरेखा है क्या? ठीक है, बिहार के पास में कोई 305 किलोमीटर लिख रहा है, बिहार के पास में तटरेखा है क्या? हाँ, बिहार समुद्र से लगता है क्या यहाँ पर मैं आपका ये बिहार, क्या ये हवा में उड़कर लगेगा क्या यहाँ समुद्र के अंदर में? कुछ भी कमाल करते हो पांडे जी। तो बिहार, गुजरात जो है इसके पास में सबसे बड़ी तटरेखा है। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों के सामने आपकी खिदमत में एक फैक्ट पेश करने की इजाजत चाहूंगा। अब देखो, अगर स्टेट पूछे आप लोगों से कि स्टेट कौन सा है सबसे ज्यादा तटरेखा वाला, तो गुजरात आंसर करना है आप लोगों ने। लेकिन अगर आप लोगों से स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी पूछ ले, जो कि केबीसी में भी पूछा गया था, तो आंसर क्या करोगे? कौन बनेगा करोड़पति में क्वेश्चन आया था, स्टेट और यूनियन टेरिटरी में से सबसे बड़ी जो है आप लोगों की, ठीक है, सबसे बड़ी आप लोगों की आ, किसने की थी? आदित्य झा जी, मैंने उसको चेक कर लिया है उसके अंदर में, ठीक है, डोंट वरी। तो देखिए यहाँ पर मैं अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स आप लोगों से गुजरात की, तो गुजरात जो है वो स्टेट के मामले में, लेकिन अगर मैं यूनियन टेरिटरी की बात करूं आप लोगों से तो ये हो जाएगा आप लोगों को अंडमान एंड निकोबार, ये आप लोग इसको ऐड कर लो। अगर राज्य की बात स्टेट राज्य और यूनियन टेरिटरी दोनों की मिला के बात करें, क्योंकि गुजरात से भी ज्यादा बड़ी है, तो अगर केंद्र शासित प्रदेश का भी पूछ लिया जाए, स्टेट और केंद्र शासित प्रदेश मिलाकर, तो आपका अंडमान एंड निकोबार की सबसे बड़ी है, ये याद रखना है आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए, तो ये दोनों पॉइंट हो गए, लिख दो यहाँ पर मैं, स्टेट के मामले में गुजरात, ठीक है, और राज्य और यूनियन टेरिटरी दोनों को मिलाकर अगर पूछे तो अंडमान एंड निकोबार, ये क्वेश्चन क्योंकि पूछ सकते हैं आप लोगों से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं आप लोगों के फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना है कि which among the following rulers invaded North India five times, कौन है जिसने पांच बार जो है वो नॉर्थ इंडिया को इन्वेड किया है, मतलब पांच बार उसने नॉर्थ इंडिया के ऊपर में हमला किया था, पांच बार। और ये कब से कब तक किया फ्रेंड्स उसने, मैं आपको बता दूं 1748 से लेकर 1761 तक उसने भारत के ऊपर में पांच बार हमला किया। एनसीईआरटी के अंदर में भी इसका उल्लेख किया हुआ है। तो किस शासक ने उत्तर भारत पर पांच बार आक्रमण किया? नादिर शाह ने, अहमद शाह अब्दाली ने, शाह आसफ शाह ने, आदिल शाह ने। तो आंसर आप लोगों का होगा फ्रेंड्स अहमद शाह अब्दाली ने, ठीक है, अहमद शाह अब्दाली, ये अफगान शासक थे ये लोग, ये याद रखना। ये मान लीजिए हमारा भारत है और यहाँ पर में है अफगान, तो ये इधर से इन लोगों ने हमले किए थे। पहला हमला जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना, ये नादिर शाह ने, इनमें से बात करूं तो नादिर शाह ने किया था 1739 में, सत्रह में। ये आप लोग याद रख सकते हो कि नादिर शाह का हमला भारत पर कब हुआ था, नादिर शाह का, तो सत्रह में नादिर शाह का हमला हुआ था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। उसके नादिर शाह की मौत के बाद जो राजा बनता है उधर का, अहमद शाह अब्दाली, उसने भारत के ऊपर में 1748 से 1761 के बीच में पांच बार हमले किए। तो यहाँ पर मैं ये दोनों का ही योगदान है भारत के ऊपर हमले करने का, ये याद रखना है। नादिर शाह ने हमला किया था सत्रह सौ उनचालीस में, ठीक है, और अहमद शाह अब्दाली ने हमला किए पांच बार सत्रह सौ अड़तालीस से सत्रह सौ इकसठ के बीच में। सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी मराठाओं के साथ में, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है आप लोगों का, प्लीज इसको याद रखना। इस क्वेश्चन का आंसर कर दो और कमेंट में आंसर आग लगा दो। दो हज़ार क्रॉस हो चुके हैं फ्रेंड्स, लाइव के नंबर इक्कीस सौ के करीब हम लोग पहुंच गए। लाइक का नंबर भी जल्दी जल्दी से पहुंचा देंगे सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं और चाहते हैं कि मेरी एनर्जी ऐसे ही बनी रहे लास्ट तक, तो सभी लोग जल्दी जल्दी से एक बार इस सेशन को जहां भी शेयर कर सकते हैं, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम सभी जगह पे फैला देंगे और लाइक का बटन जरूर दबा देंगे। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, वो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना फ्रेंड्स आप लोग, ठीक है। देखिए अगर मैं बात करूं आप लोगों से कि who among the following governor generals, ठीक है, जिन्होंने माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी कहा था, ये आप लोगों को कराया था ना मैंने ये क्वेश्चन, तो याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स लॉर्ड डफरिन, ठीक है, जिसने जिसके समय के अंदर में जन्म हुआ उसी ने ताने मारे, ठीक है। तो ये तो वही बात हो गई कि मम्मी जो है अपनी लड़की को ताने मार रही है, भाई तुम्हारे ही समय में तो हुआ था, ठीक है, अठारह सौ पचासी में, याद आ रहा है तुमको, ठीक है, एटीन एटी फाइव के अंदर में पगला गए थे क्या तुम? तुम्हारे ही समय में बनाई थी इंडियन नेशनल कांग्रेस अठारह सौ पचासी के अंदर में ए ओ ह्यूम ने, और तुम ही इनको माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी बोल रहे हो, ठीक है, कि इतने छोटे से लोग हैं कि माइक्रोस्कोप लगा के देखना, अरे हम कीड़े मकोड़े हैं, हम कीड़े मकोड़े, हम हम बैक्टीरिया लोग हैं हम लोग, तुम हमको बैक्टीरिया समझता है गुड़बक कि माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी, सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक बोला हमको इसने, पगला कहीं का, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, लॉर्ड डफरिन ने कहा था सूक्ष्मदर्शी, और इसी के समय में कांग्रेस की स्थापना भी हुई थी। और ये ये कर्जन, तू मिल बेटा तू ऊपर में, ये इसने कहा था कि मौत का कारण बनना चाहता है ये, मौत का, मौत का कारण, आया बड़ा मौत का सौदागर, मौत का कारण बनना चाहता था ये लड़का, मौत का कारण बनना इसको आईएनसी की, आईएनसी की मौत का कारण बनना था इसको, ये लॉर्ड कर्जन को मिले ना ऊपर में तो उसको बताना, ठीक है, आया मौत का सौदागर, सनी देओल से मिला देंगे इसको हम लोग, ठीक है। तो ये दोनों याद रखना है कि मौत का कारण बनने वाली बात लॉर्ड कर्जन ने कही थी, और अल्पसंख्यक जो है यहाँ पर मैं सूक्ष्मदर्शी अल, सूक्ष्म अल्पसंख्यक कहा था डफरिन ने, दोनों की बात याद रख लेंगे आप सभी लोग। इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है एग्जाम के अंदर में पूछता है फ्रेंड्स, इसी वजह से आप लोगों को याद करवा रहा हूँ, ठीक है। ये लॉर्ड डफरिन जो है ये 1884 से 1885, 1888 के बीच में हमारे भारत के गवर्नर वायसराय रहे, और इसी बीच अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी इसी समय काल के अंदर में। बांटो और छोड़ो का नारा किसने दिया था? बांटो और छोड़ो का, देखिए आप लोगों ने, ठीक है, यहाँ पर मैं बांटो और राज करो का, ठीक है, डिवाइड एंड रूल का नारा तो आप लोगों ने सुना होगा, अंग्रेजों ने दिया था, लेकिन बांटो और छोड़ो का नारा किसने दिया था? और यह हेडमास्टर वाले एग्जाम के अंदर में क्वेश्चन पूछा था आप लोगों से, हेडमास्टर के एग्जाम में। देखो मैं पूरा जो भी पढ़ा रहा हूँ ना, पूरा रिसर्च करके पढ़ा रहा हूँ कि कौन कौन से एग्जाम में आपके क्वेश्चन कहाँ कहाँ पूछे गए थे, ठीक है। आपको बताना है बांटो और छोड़ो का नारा किसने दिया था? M A Jinnah, Mohammad Iqbal, M A Ansari, Maulana Abul Kalam Azad. मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि बांटो का मतलब यहां पर मैं है भारत का बंटवारा कर दो और फिर भारत को छोड़ दो, भारत का बंटवारा करो और भारत को छोड़ दो। किसने दिया होगा ये नारा? ये दिया था मोहम्मद अली जिन्ना ने, ठीक है, ये मोहम्मद अली जिन्ना ने नारा दिया था। आपको बता दूं कराची सेशन में, कराची।
जो मुस्लिम लीग का कराची का सेशन हुआ था 1943 के अंदर में, ठीक है, वहां पर में उन्होंने ये नारा दिया था बांटो और छोड़ो का। मोहम्मद अली जिन्ना ने, मुस्लिम लीग में मोहम्मद अली जिन्ना ने ये नारा दिया था, बांटो और छोड़ो, भारत छोड़ो नहीं, बांटो और फिर छोड़ो, मतलब बंटवारा करो फिर छोड़ो। तो किसने बोला? मोहम्मद अली जिन्ना ने बोला था मुस्लिम लीग की तरफ से, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, बांटो और छोड़ो का नारा, ठीक है। चलिए, करो या मरो का नारा किसने दिया था? ये भी क्वेश्चन आ सकता है भाई, इतने खर्चा हो गया मालिक तो ये भी बताई दो, करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो महात्मा गांधी ने दिया था भारत छोड़ो आंदोलन के समय में। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? 1942 में। तो गांधी जी ने इस समय में करो या मरो का नारा, डू और डाई का नारा दिया था। वेरी इंपॉर्टेंट, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो का नारा, दिल्ली चलो का नारा जो है फ्रेंड सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, ये याद रखना है। नाउ अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एमपी जो पीसीएस है, एमपी पीसीएस, उसने तक गलती कर दी थी इस चीज की, उसने गलती कर दी थी, बाद में उनको सुधारना पड़ा। पूरा रिसर्च करके बता रहा हूं, एमपी के अंदर में एक बार ये क्वेश्चन आया था, उसने गलती कर दी थी पीसीएस ने। भारत छोड़ो का नारा किसने दिया? उसने जवाहरलाल नेहरू लगा दिया था। बाद में जब विरोध हुआ तब उनको चेंज करना पड़ा कि यूसुफ मेहर अली ने दिया था भारत छोड़ो का नारा सबसे पहले, ठीक है, भारत छोड़ो का नारा मेहर, यूसुफ मेहर अली ने दिया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना आप लोग, ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं लोग, महात्मा गांधी लगा के आएंगे। महात्मा गांधी ने करो या मारो मरो का नारा दिया था भारत छोड़ो आंदोलन के समय में, बट भारत छोड़ो करके ये नारा किसने दिया था? यूसुफ मेहर अली ने दिया था। लिख दो सभी लोग कमेंट बॉक्स में, सभी लोग लिख दो कमेंट के अंदर में ताकि आप लोगों को याद हो जाए। साढ़े अठारह सौ लाइक्स हो चुके हैं फ्रेंड्स, लाइक का नंबर भी जल्दी जल्दी से बढ़ा देना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। चलिए, कौन सा सेशन था जिस समय में आ, मुस्लिम लीग ने डिवाइड एंड क्विट, बांटो और छोड़ो का नारा दिया था आप लोगों का? आंसर बता दो, लगा दो जल्दी से, अभी आप लोगों को बताया मैंने, अभी बताया आप लोगों को, हो सकता है BPSC के हेड लिस्ट में हो, क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले उन्होंने जब एग्जाम हुई थी उन लोगों की ना, हेडमास्टर की, आपके टीचिंग से रिलेटेड एग्जाम थी, उसमें ये क्वेश्चन पूछा था कि किसने दिया था, तो आपको याद रखना है मुस्लिम लीग ने दिया था। और मुस्लिम लीग में भी किसने दिया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने। कराची सेशन जो हुआ था आप लोगों का इनका, ठीक है, 1943 के अंदर में इसने दिया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। क्विट, डिवाइड एंड क्विट का नारा, अब आप लोगों को डिवाइड एंड क्विट किसने दिया था ये आप जिंदगी भर याद रहेगा आप लोगों को, और ये बिहार के BPSC के लिस्ट में है ये, इसी वजह से उन्होंने हेडमास्टर में दिया था क्वेश्चन ये आपका, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में जॉर्ज यूल, जॉर्ज यूल अध्यक्ष बने थे? जॉर्ज यूल 1888 के अंदर में अध्यक्ष बने थे, 88 में जॉर्ज यूल। बताना है आप लोगों ने इसका आंसर क्या होगा, ठीक है, जॉर्ज यूल। एक बार यार सभी लोग जितने लोग देख रहे हैं ना, एक बार शेयर कर दो यार सभी लोग जल्दी से, जहां भी अपने दोस्तों के साथ में टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम जहां जहां शेयर कर सकते हैं ना, एक बार शेयर जरूर कर देंगे। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना, ठीक है। चलिए तो देखिए जॉर्ज यूल जो है 1888 के अंदर में अध्यक्ष बने थे फ्रेंड्स, इलाहाबाद के अंदर में। इनके बारे में क्या खास बात है जॉर्ज यूल के बारे में आपको बता दूं फ्रेंड्स कि ये जो है ना, ये फर्स्ट, ठीक है, ब्रिटिश ब्रिटिश प्रेस, ब्रिटिश जो है वो प्रेसिडेंट थे आईएस, प्रेसिडेंट थे आईएनसी के, आईएनसी के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले ब्रिटिश अध्यक्ष, पहले अंग्रेज अध्यक्ष इंडियन नेशनल कांग्रेस के जॉर्ज यूल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, इलाहाबाद के अंदर में बने थे 1888 में, चौथा सेशन था ये इंडियन नेशनल कांग्रेस का, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, 1888 के अंदर में इलाहाबाद सेशन के अंदर में जॉर्ज यूल बने थे, ठीक है। इनके बाद में जो बने थे वो भी एक अंग्रेजी थे, वो भी मैं आप लोगों को आगे में क्वेश्चन के थ्रू कराऊंगा, ओके। तो प्लीज इसको थोड़ा सा याद रखना आप लोग। अच्छा, ये एक क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स आप लोगों का मैं आपको करवाना चाहूंगा, जस्ट अ सेकेंड, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला आप लोगों का। जी बताइए friend, the name Aghanya mention in the many passages of Rigveda refers to. Rigveda के अंदर में एक शब्द आता है आप लोगों का अघन्य, ठीक है, अघन्य। आपको बताना है ये अघन्य जो है इसका मतलब क्या होता है अघन्य का। बीके सुगंधा इसी को शास्त्रों के अंदर में जो है ना, ठीक है, शास्त्रों के अंदर में इसी को जो है वो स्वार्थ कहा गया है, जो आप बोल रहे हो उसी को शास्त्रों में स्वार्थ कहा गया है। ऋग्वेद के कई भागों के अंदर में अघन्य शब्द का प्रयोग जो है किया गया है, उसका मतलब क्या है? तो ये अघन्य शब्द काऊ के लिए, गाय के लिए इस्तेमाल किया गया है कि गाय को मारना अलाउड नहीं है, गाय को, ठीक है। तो गाय के लिए अघन्य शब्द का इस्तेमाल है कि इसको नहीं मारना, अघन्य जिसको नहीं मारा जा सकता, ठीक है, अघन्य। तो ऋग्वेद काव को अघन्य कहता है। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर में पूछा जाता है, प्लीज इसको याद रखना आप लोग, एग्जाम के अंदर में पूछ सकते हैं आप सभी लोगों से, ठीक है। नर्मदा और तापी नदियां किससे घिरी है? नर्मदा और तापी नदियां, ठीक है, नर्मदा और तापी नदियां किससे घिरी है? सुमित बोल रहे हैं कि आ, कोर्ट केस होगा तब क्या होगा सर? तो सुमित बस वही है यार कि मैं सोच रहा हूँ कि जब मेरे पोते की, ठीक है, मेरे पोते के लड़के की शादी होंगी तो मैं उस समय मैं क्या पहनूंगा? मेरा पोते की लड़के की शादी में क्या पहनूं? शेरवानी सिलवा लूँ मैं मेरे पोते के लड़के की शादी में? यार उसके लिए लड़की देखना स्टार्ट कर देता। वैसे भी आ, नहीं, ये सेक्स रेशो बहुत कम हो गया, मेरा पोता होगा, मतलब अपने बच्चों के बारे में तो सोचना पड़ेगा यार, ठीक है। मेरे लड़के का लड़का होगा, फिर उसका लड़का होगा, फिर तब तक लड़कियां बचेंगी कि नहीं बचेंगी। शेरवानी भी सिलवा लेता हूँ यार, पता नहीं टेलर टाइम पे डिलीवरी करेगा कि नहीं करेगा। लड़की देख लेता हूँ मैट्रिमोनियल में, मैं इस पे डाल देता हूँ मैं। कमाल करते हो यार, कोर्ट केस होगा तो क्या होगा करके, अभी हुआ नहीं है यहाँ पर मैं। और नर्मदा और तापी नदियों के किससे घिरा हुआ है, तो ये आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स। देखिए ये है नर्मदा नदी आप लोगों की, ठीक है, ये नर्मदा नदी मैकाल में जो अमरकंटक है वहां से निकलती है, मैकाल रेंज है ये, यहाँ पर मैं अमरकंटक, यहाँ से ये नदी निकलती है, ठीक है, नर्मदा नदी।
ठीक है, कहाँ कौन से दिशा में बहती है नर्मदा नदी? ये पश्चिम की तरफ में बहने वाली नदी है। ये विंध्याचल है, विंध्या रेंज, और यहाँ पर मैं सातपुड़ा। थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, अगर ये अलाउ करे तो। हाँ हो गया, चलो अब नहीं शर्मा रहा लड़का, देखो मतलब आप लोगों से फैमिलियर हो गया है। विंध्या और ये सातपुड़ा, उनके बीच में से बहती है नर्मदा नदी, विंध्या और सातपुड़ा में से, ठीक है। माइकल या फिर अमरकंटक में से निकलती है। माइकल ये पूरी श्रृंखला है, वहां पर मैं अमरकंटक नाम की जगह है, अमरकंटक, माइकल रेंज में अमरकंटक, वहां से निकलती है ये। ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं, तो प्लीज इसको आप लोग याद रखना, ठीक है सभी लोग। तो अगर आप लोगों से पूछे कि नर्मदा और तापी नदियाँ जो है वो किससे घिरी हुई है, नर्मदा और तापी नदी, तो नर्मदा नदी जो है आप लोगों की यहाँ पर में है विंध्या, ठीक है, और यहाँ पर में है आप लोगों की सातपुड़ा, ठीक है, नर्मदा, विंध्या और सातपुड़ा। यहाँ पर मैं अगर आप लोग देखोगे फ्रेंड्स, ठीक है, यहाँ पर मैं, तो यहाँ पर मैं आप लोगों की है तापी नदी, तापी नीचे में, यहाँ पर मैं आप लोग देखिए ये है तापी नदी, इसके नीचे में जस्ट तापी नदी। तो आप लोगों से बोला है कि नर्मदा नदी और तापी नदी के बीच में कौन है, नर्मदा और तापी नदी के बीच में कौन है? ध्यान से सुनो आप लोग, नर्मदा नदी, नर्मदा नदी और ये नीचे में तापी नदी, दोनों नदियां हैं, दोनों बहनें हैं, दोनों पश्चिम की तरफ में बहती है। तो इनके बीच में कौन सी पर्वत श्रृंखला आप लोगों को दिखाई दे रही है? तो नर्मदा और तापी के बीच में सातपुड़ा पर्वत श्रृंखला है, ये याद रखना है आप लोगों ने, सातपुड़ा रेंज, ठीक है। नर्मदा और तापी के बीच में आप लोगों को सातपुड़ा रेंज देखने के लिए मिलेंगी, तो प्लीज इसको याद रखना आप लोग, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है, नर्मदा और तापी के बीच में याद रहेगा आप सभी लोगों को ये चीज। चलिए बहुत बढ़िया। और अगर आप लोगों से बोले कि नर्मदा जो है उसके ऊपर और नीचे में कौन सी श्रृंखला है, तो आप लोग मेरे को कमेंट करके बता सकते हो नर्मदा और उसके ऊपर में कौन सी है, ठीक है। सर मैडम को भी जल्दी लाइए एंड आपकी सेहत का ध्यान रखेंगी। आ, यार पता नहीं पीहू कहाँ गुम है मैडम, पता नहीं किधर में, पता कौन सी एग्जाम की तैयारी कर रही होगी वो भी, ठीक है। तो भारत के विभाजन को प्रथम बार आ, किसके द्वारा स्वीकार किया गया, ठीक है, जो का पार्ट, बट अभी फिलहाल के अंदर में जो है ना अभी कोई मन है नहीं यार करने का, अभी फिलहाल काम करने का मन है, काम करने में मज़ा आ रही है और काम करेंगे, ठीक है। अभी तो बहुत मन मज़ा आ रही है काम करने में, तो जब काम करने में मज़ा आ रही है तो अभी फ़िलहाल मैं उसके साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ अभी करना नहीं चाहता, ठीक है। तो partition of India was accepted by the first time, partition Bharat का बंटवारा पहली बार किसने एक्सेप्ट किया था? तो आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स, माउंट बैटन योजना ने इसको एक्सेप्ट किया था। ये भी आप लोगों का जो है हेडमास्टर वाले एग्जाम में पूछा गया था, माउंट बैटन प्लान ने। देखिए माउंट बैटन प्लान क्या था, बेसिकली भारत जो है ना फ्रेंड्स, पूरा का पूरा जो हमारा भारत था, ये पूरा भारत, आ, पाकिस्तान बांग्लादेश वगैरह सब मिलाकर, ठीक है। तो पहले तो योजना ये बन रही थी कि अखंड भारत रखा जाए, भारत को ना तोड़ा जाए, लेकिन इतने दंगे हो रहे थे, मुस्लिम लीग जो थी, मुस्लिम लीग नाम की जो पार्टी थी, उसने क्या किया, उसने डायरेक्ट एक्शन डे घोषित कर दिया। डायरेक्ट एक्शन डे, प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस, डायरेक्ट एक्शन डे कौन से दिन किया था उन्होंने डायरेक्ट एक्शन डे?
ठीक है, 16 अगस्त 1946 को, जिसमें बहुत सारे लोगों की मौत हो गई, बहुत सारा जान माल का नुकसान हुआ 16 अगस्त 1946 को। फाइनली फ्रेंड्स क्या हुआ, अंग्रेजों को झुकना पड़ा और अंग्रेजों ने, ठीक है, जो भारत के उस समय में भारत के वायसराय थे, लास्ट वायसराय भारत के, माउंटबेटन, बड़े ही उदास मन से आए वो 3 जून को ऑल इंडिया रेडियो के ऊपर में, और उन्होंने कहा, और भाई लोग क्या हाल चाल, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, लगता है सब सही होंगे आप लोग। एक यार घोषणा करनी थी तुम लोगों के साथ में, बात शेयर करनी थी, मैंने बहुत कोशिश की भारत को एक रखूँ करके, बट, अ, ये मुस्लिम लीग लीग वालों ने भसड़ मचा के रखी हुई है, मान ही नहीं रहे, ठीक है, अलग अलग चीज़ें हैं, कांग्रेस को अलग मनाना मुश्किल हो रहा है, इनको अलग मनाना मुश्किल हो रहा है, तो यार माफ़ कर देना, ठीक है, मेरे को बंटवारा करना पड़ेगा। तो 3 जून 1947 को, 3 जून 1947 को जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप लोगों ने, माउंटबेटन जो योजना थी उसमें पहली बार ये बोला गया कि हाँ भारत का बंटवारा किया जा रहा है, ठीक है। तो भारत का बंटवारा माउंटबेटन प्लान के अनुसार हुआ था, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, माउंटबेटन योजना के अनुसार। इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के अंदर मैं पूछूँगा आप लोगों से, कौन से तारीख को, ये तारीख इसलिए बड़ा बड़ा लिखा है ताकि आप लोग याद रख सके माउंटबेटन योजना कब आई थी आप लोगों की, याद रहेगा आप सभी लोगों को। चलिए बहुत बढ़िया। नाउ फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का, ठीक है, आपको बताना है किसकी अध्यक्षता के अंतर्गत 1940 में रामगढ़ में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 53वां अधिवेशन हुआ था। और ये क्वेश्चन भी हेडमास्टर की एग्जाम में पूछा गया था, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, ठीक है। अगर आप चाहते हो ऐसे क्वेश्चन मैं करवा दूं तो जल्दी जल्दी से लाइक एंड शेयर कर देंगे फ्रेंड, जहां जहां अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हो आप लोग वहां वहां पर जल्दी जल्दी से शेयर कर दीजिए ताकि और क्वेश्चन मैं करवा दूं आप लोगों को, ठीक है, जल्दी जल्दी से सभी लोग शेयर कर देंगे। देखिए, under whose presidency was third fifty third session of Indian National Congress held at Ramgarh in March 1940। भाई मौलाना अबुल कलाम आजाद के नेतृत्व में हुई थी। आपको एक चीज याद आ रही है, आपको पढ़ाया था मैंने, ठीक है, ये 1940 से लेकर 1946 तक लगातार 6 साल तक इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, इंडियन नेशनल कांग्रेस के। और ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है कि लगातार 6 साल तक इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो लगातार 6 साल तक इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। तो मौलाना अबुल कलाम आजाद, ये रामगढ़ में हुआ था, वैसे अब ये डिस्ट्रिक्ट झारखंड में है लेकिन उस समय में बिहार में पड़ता था ये, तो इसी वजह से इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों का, इसी वजह से इंपॉर्टेंट है। आपको बताना है कि 1922 का जो कांग्रेस का सेशन था आईएनसी का, वो कहाँ हुआ था, बता सकता है कोई मेरे को कमेंट करके, कहाँ पर में हुआ था? बिहार में ही हुआ था, कहाँ हुआ था कमेंट करके बताए एक बार, देखे कितने लोग कमेंट कर पाते हैं, ठीक है, कमेंट करके बताओ। पटना हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई थी, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। पटना हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई थी बताइए, पटना हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई थी, ये आप लोगों ने कमेंट करके बताना है।
जी तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं पटना हाईकोर्ट की बात करूं आप लोगों से तो इसकी स्थापना 1916 के अंदर में की गई थी। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों का, प्लीज इसको याद रखना है आप लोगों ने। 9 फरवरी 1916 को पटना हाईकोर्ट को स्थापित किया गया था, ठीक है। नाइन्थ फरवरी, नाइन्थ फरवरी 1916 को पटना हाईकोर्ट को स्थापित किया गया। लेकिन फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि भारत का पहला हाईकोर्ट कौन सा था, first high court of India, first high court of India. ये जिसने आंसर कर डाला उसकी लाइफ झिंगा लाला, क्योंकि ये भी क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों से, ठीक है। भारत का पहला हाई कोर्ट कौन सा था? अगर आप लोग चाहते हो एग्जाम क्लियर हो तो ये लेक्चर देखो अच्छे से, पूरा लेक्चर देखो। 90 दिन की बात है, अगर ये मेहनत कर ली ना पूरी की पूरी तो आप लोगों के आने वाले पूरे जो है, अ, जिंदगी सेटल डाउन हो जाएंगी अच्छे से। नहीं तो फिर वही है कि अगले बार वेट करो वापस से कि कब आएंगी वैकेंसी। तो देखो यहाँ पर मैं याद रखना है आप लोगों ने friends, okay, first high court of India जो है ये आप लोगों का क्या था, कलकत्ता था, कलकत्ता, कलकत्ता। और कब हुआ था, 1861 के अंदर में इसकी स्थापना हुई थी, 1861 के अंदर में। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो प्लीज इसको भी याद रखना है आप लोगों ने, ओके। चलिए now friend next question है आप लोगों का, which person of Bihar was first given the Bharat Ratna award? पहला व्यक्ति भारत का जिसको भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, बताइए, बताइए जल्दी से कि बिहार का पहला व्यक्ति जिसको भारत रत्न से सम्मानित किया गया, बिहार का, जो बिहार से हो और भारत रत्न से भी सम्मानित हो। आंसर्स जो है फ्रेंड्स आप लोगों के आ रहे हैं, लेकिन आंसर जो है ना लोग अलग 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 आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल एकदम धीरे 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 धीरे। तो आप लोगों का जो आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है आप लोगों का हो जाएगा फ्रेंड्स, इनको 1962 के अंदर में दिया गया था, 1962 के अंदर में, प्लीज इसको याद रखना। 1962 के अंदर में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है फ्रेंड्स, इनके बारे में मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो है भारत के पहले राष्ट्रपति थे और एकमात्र राष्ट्रपति जो दो बार राष्ट्रपति बने हैं, ओनली राष्ट्रपति in India, only president in India जो दो बार राष्ट्रपति बने हैं, ठीक है। तो ये भी याद रखना है आप लोगों ने। तो राजेंद्र प्रसाद को 1962 के अंदर में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, इस चीज को आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, दो बार किया गया है इनको। Now friends, which, uh, in which state of Bihar is the world's first republic found? Bharat के अंदर में पूरे दुनिया का, भाई भारत का नहीं, पूरे दुनिया का पहला गणतंत्र स्थापित हुआ था। पूरे भारत में, पूरे दुनिया में, दुनिया का पहला रिपब्लिक स्थापित हुआ था, जहां जनता से, जनता की आवाज से जनता मिलजुल कर फैसले लेती थी। कहां पर में था? तो भाई याद रखना है आप लोगों ने, पूरे दुनिया का पहला रिपब्लिक बिहार में हुआ था फ्रेंड्स, और उसका या उसका नाम है वज्जी संघ। वज्जी, मैं आपको बता देता हूं कि भारत के अंदर में यहाँ बिहार जो है ना, बिहार राज्य, यहाँ पर में वज्जी संघ हुआ करता था। यहाँ आठ राज्य का समूह था, ये आठ राज्य का समूह था ये, ठीक है, जिसमें से लिच्छवी गण सबसे बड़ा था उनका, लिच्छवी जो राज्य है वो सबसे बड़ा था। ये आठ राज्यों ने मिलाकर वज्जी बनाया था और ये लोग असेंबली भराते थे, मिलजुल कर फैसले लेते थे। तो बिहार का पहला जो रिपब्लिक है, या पूरे भारत का, पूरे दुनिया का पहला रिपब्लिक भारत के अंदर में करीब 2500 साल पहले स्थापित हुआ था, 2500 साल पहले, ईयर्स एगो। हाँ, वो बात अलग है कि आज के तरह नहीं था, आज की रिपब्लिक के तरह नहीं था, काफी सारी बंदिशें थी, लेकिन हुआ तो था ना हमारे भारत के अंदर में, और स्पेशली हमारे बिहार के अंदर में। तो सिंपल सी बात है, हो गया आप लोगों का क्वेश्चन यहाँ पर मैं तैयार, ठीक है जी। तो वज्जी संघ के अंदर में हुआ था, ये याद रखना है। इस क्वेश्चन का आंसर जिसने कर दिया ना फ्रेंड्स, उसको एक एक रुपए वाली जो है वो इक्लेयर्स चॉकलेट आती थी, वो बताओ जल्दी से, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताना है आप लोगों ने। आप लोगों को पता है फ्रेंड्स कि बिहार जो हेडमास्टर था उसमें छह क्वेश्चन आप लोगों के अकेले जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस से पूछे थे, वो मैंने आपको कराया भी है, ठीक है। क्वेश्चन का लेवल सुपर्ब है sir, thank you very much Sonam Aarti ji. और इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है, इसी वजह से कह रहा हूँ कि अगर एग्जाम क्लियर करना है तो ये लेक्चर देखो, Teaching pariksha के ऊपर में देखो। देखिए अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स आप लोगों से, अठारह सौ अट्ठासी के अंदर में इलाहाबाद का जो सेशन हुआ था, ठीक है, इलाहाबाद में, उसके अध्यक्ष कौन थे, ठीक है। मद्रास में जो हुआ था 1887 का, उसके कौन थे, अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में और 1889 में बॉम्बे में हुआ था, उसके कौन थे। भाई बहुत आसान है, जो बच्चा मेरा बच्चा है ना वो तो इस क्वेश्चन को उड़ा देगा, ठीक है, इस क्वेश्चन को उड़ा देगा। आपको पता है फ्रेंड्स अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद के अंदर में जॉर्ज यूल अध्यक्ष बने थे, पहले विदेशी, ठीक है। तो एक ही जोड़ी चार के साथ लगने वाली, कितने लोगों ने इतना लगाया है मेरे को हाथ ऊपर करके बता देंगे जल्दी से, हाथ ऊपर करके। एक ही जोड़ी चार के साथ लगने वाली है और सर खत्म कर दिया हमने, तो उड़ा दिया गर्दा। जल्दी बताओ कितने लोगों ने ऐसे इस तरीके से उड़ा दिया था इस क्वेश्चन को, और लाइक कर देंगे अगर आप लोगों को लग रहा है कि जी हाँ आप लोगों को कंट्रीब्यूशन कुछ हो रहा है यहाँ पर में, ठीक है। मद्रास में, ठीक है, अठारह सौ सतासी में मद्रास के अंदर में आप लोगों ने याद रखना है फ्रेंड्स, पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने थे बदरुद्दीन तैयब जी आपका। तो दो की जोड़ी वन के साथ लगनी है, जी हाँ लगी हुई है यहाँ पर मैं आप लोगों की, ठीक है। कलकत्ता में जो दूसरा सेशन हुआ था, सेकंड नंबर का सेशन आपका, दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष बने थे, दादा भाई नौरोजी। तो दादा भाई नौरोजी ये याद रखना है आप लोगों ने, सी की जोड़ी दो के साथ लगनी है, लगी हुई है। एक और पॉइंट आप लोग याद रख लो इस क्वेश्चन की मदद से, 1889 के अंदर में बॉम्बे के अंदर में जो सेशन हुआ था आप लोगों का, उसके अध्यक्ष बने थे विलियम वेडरबर्न, ठीक है, विलियम वेडरबर्न। वैसे ये बहुत कम पूछा जाता है, लेकिन आप लोगों को पता है कि उसका काम भी नहीं पड़ा, आप लोगों ने ऑप्शन एलिमिनेट करके कर लिया था, ठीक है। ये दूसरे अंग्रेज अध्यक्ष थे विलियम वेडरबर्न, दूसरे, पहले थे जॉर्ज यूल, दूसरे नंबर के बने थे विलियम वेडरबर्न, उसके जस्ट बाद में ही वेडरबर्न, विलियम वेडरबर्न, ठीक है, याद रहेगा आप सभी लोगों को, इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, एग्जाम में पूछा जा सकता है, प्लीज इसको याद रखेंगे आप सभी लोग। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अंगुत्तर निकाय किसका भाग है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आप लोगों को पता है कि भारत का इतिहास भी आप लोगों को बोला गया है आपसे, क्योंकि हेडमास्टर वाला ही आपका जीएस का सिलेबस दिया जाएगा आप लोगों को, ठीक है। सुप्रिया सिंह जी फ्रेश नहीं दिख रहा है, एक बार जो है जल्दी से स्क्रीन का रिजोल्यूशन बढ़ा लीजिए, क्योंकि मेरे तरफ में तो बिल्कुल साफ दिख रहा है। स्क्रीन की जो क्वालिटी है ना थोड़ा सा वो एटलीस्ट थ्री सिक्सटी पी कर लीजिए, ठीक है। अंगुत्तर निकाय किसका भाग है? अभिधम्म पिटक, विनय पिटक या सुत्त पिटक? Buddha Charita, none of the above. तो आंसर जो है फ्रेंड्स आप लोगों को हो जाएगा सुत्त पिटक का। अब इसको मैं समझा दूं पूरा, कितने लोग चाहते हैं कि इसको समझा दिया जाए आप लोगों को पूरा अच्छे से, समझा दूं पूरा का पूरा? हाथ ऊपर करके बता दो तो मैं समझा देता हूँ पूरा का पूरा, आप लोगों का डाउट ही क्लियर कर देता हूँ। आपका बुद्धिज्म वाला बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के इससे क्लियर हो जाएंगे, ध्यान से सुनना मेरी बात, ठीक है। जो त्रिपिटक है आप लोगों के, त्रिपिटक, ठीक है, त्रिपिटक, इसमें त्रि का मतलब होता है तीन और पिटक का मतलब होता है आप लोगों का बास्केट, ठीक है, बास्केट आप लोगों की मतलब थैली जिसके अंदर में रखा गया है, तीन ज्ञान की थैलियां। इसमें से सबसे पहला जो है आप लोगों का वो है सुत्त पिटक, सुत्त पिटक, सुत्त पिटक। इसके अंदर में गौतम बुद्ध के जो प्रवचन है वो दिए गए हैं, गौतम बुद्ध की जो वाणी है वो दी गई है। दूसरी बात अगर मैं आप लोगों से बात करूं फ्रेंड तो यह है विनय पिटक, बहुत इंपॉर्टेंट विनय पिटक। विनय पिटक के अंदर में आपको रूल्स दिए गए हैं, अगर आप संघ में रह रहे हो, बौद्ध संघ में, मठों में रह रहे हो, तो आपको क्या नियम फॉलो करने हैं, तो रूल्स इसके अंदर में दिए गए हैं, रूल्स, बौद्ध रूल्स इसके अंदर में दिए गए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। और तीसरा वाला है आप लोगों का अभिधम्म पिटक, अभिधम्म पिटक, अभिधम्म, अभिधम्म पिटक, ये याद रखना है आप लोगों ने। इसमें जो है फिलोसफी, दर्शन दिया गया है, बौद्ध धर्म का दर्शन इसके अंदर में दिया गया है कि भाई बौद्ध धर्म में क्या बात है, क्या फॉलो करना है आप लोगों ने, वगैरह वगैरह। अब मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि ये जो सुत्त पिटक है आप लोगों का, ठीक है, इसमें गौतम बुद्ध के प्रवचन है, गौतम बुद्ध के वचन है, और इसी के अंदर में आप लोगों को जो है पांच खंड मिलेंगे आपको। एक है आप लोगों का अंगुत्तर निकाय, ठीक है, एक है आप लोगों का दिग्घ निकाय, एक है मध्यम निकाय, संयुक्त निकाय और खुद्दक निकाय। ये पांच इसके अंदर में भाग है, मतलब सुत्त पिटक जो है ना उसके पांच भाग है, सुत्त पिटक के पांच भाग। तो अंगुत्तर निकाय सुत्त पिटक का पार्ट है, ये याद रखना है आप लोगों ने, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर में बन सकता है आपका। सुत्त पिटक अंगुत्तर निकाय का पार्ट है, ठीक है, अंगुत्तर निकाय, अंगुत्तर निकाय सुत्त पिटक का पार्ट है, और सुत्त पिटक में गौतम बुद्ध के प्रवचन आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, जो भी गौतम बुद्ध ने दिए थे उनको लिख दिया गया सुत्त पिटक के अंदर में। इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट है, प्लीज इसको याद रखना आप लोग। एक पॉइंट और बताओ आप लोगों को, अगर आप लोगों की अनुमति हो तो। ये सुत्त पिटक और विनय पिटक जो है, ये पहली बौद्ध परिषद जो हुई थी, फर्स्ट बौद्ध परिषद, उसके अंदर में इसको बनाया गया था, बौद्ध परिषद के अंदर में इसको बनाया गया था पहली वाली में। और ये जो तीसरा वाला है ना अभिधम्म पिटक, इसको थर्ड वाली बौद्ध परिषद में बनाया गया था, थर्ड बौद्ध परिषद में।
ठीक है, बौद्ध परिषद में। अगर ये क्वेश्चन हाई लेवल क्वेश्चन आ गया ना तो आप लोग ही कर पाओगे फ्रेंड्स, बाकी लोग नहीं कर पाएंगे कि सुत्त पिटक और विनय पिटक कौन से बौद्ध परिषद में बने थे। पहले वाले में चार बौद्ध परिषद हुई है तो तीसरी वाली के अंदर में अभिधम्म पिटक की स्थापना की गई थी या उनको बनाया गया था। ठीक है जी हाँ, ये एक से पांच के लिए है, जीएस का पेपर आएगा आप लोगों का, याद रखना है आपने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। राजेंद्र प्रसाद के संदर्भ में कौन सा वाला कथन सत्य नहीं है? कौन सा वाला सत्य नहीं है? ठीक है, बताइए कौन सा वाला कथन यहाँ पर में सत्य नहीं है राजेंद्र प्रसाद के संदर्भ में। तो राजेंद्र प्रसाद जो है फ्रेंड्स, आप लोगों से बोला गया है कि ये संविधान सभा के अध्यक्ष थे, तो जी हाँ, ये संविधान सभा के अध्यक्ष थे, आप लोगों को पता है फ्रेंड्स। ठीक है, प्रेसिडेंट थे, संविधान सभा के अध्यक्ष थे। उसके बाद में he was the only president who occupied the office for two times. वो एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति है जिन्होंने दो बार राष्ट्रपति का पदभार ग्रहण किया। बिल्कुल सही बात है, ये वाला भी आप लोगों का। ठीक है, ध्वज समिति के अध्यक्ष थे, फ्लैग कमेटी के अध्यक्ष थे, ये बोला गया आप लोगों को। ठीक है, he was awarded Bharat Ratna in the year 1962। अब जितने भी लोग सी आंसर लगा रहे, सी आंसर लगा रहे, सी आंसर लगा रहे, उन सबका गलत है भाई। जो ध्वज कमेटी थी ना, ठीक है, जो फ्लैग कमेटी थी, उसके अध्यक्ष यही थे। कई सारे जगह के ऊपर में रॉन्गली जो है आप लोगों का अलग नाम अलग अलग जगह पे दिया हुआ है, लेकिन आप लोग लोकसभा की वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हो। जो एडहॉक कमेटी थी, ठीक है, तदस्थ तदर्थ कमेटी ध्वज को लेकर, ध्वज को लेकर, उसमें नाम आप लोगों को जो है इन्हीं का राजेंद्र प्रसाद का ही दिया गया है लोकसभा की वेबसाइट के ऊपर में। तो ये भी आप लोगों का सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। तो आप लोगों का आंसर क्या होगा? नन ऑफ द अबव. ठीक है, कोई भी गलत नहीं है क्योंकि सारे के सारे सही है, तो उपरोक्त में से कोई नहीं आंसर होगा आप लोगों का, ई आंसर होगा आपका। तो ये एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन एग्जामिनर ने पूछा था आप लोगों से। अगर एग्जाम वाले क्वेश्चन करने हैं तो यहाँ पर मैं आप लोग करो, ठीक है, तो ये याद रखना है, E is the correct answer. ठीक है, नाउ आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स आप लोगों से कि उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ बासठ तक ये भारत के राष्ट्रपति थे, दो बार तक कार्यकाल इन्होंने किया है। ठीक है, ध्वज समिति के अध्यक्ष थे, उन्नीस सौ बासठ के अंदर में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा घुलनशील कौन सा अंग वसा में घुलनशील विटामिन का संग्रहण करता है? मतलब आप लोगों को ये बताना है कि आपके बॉडी के अंदर में जो विटामिन है जो वसा में घुलनशील होते हैं, ठीक है, आपको पता है कि विटामिन के, ई, डी और ए, ये जो विटामिन है आप लोगों के, के ई डी ए कीड़ा, ये विटामिन जो है आप लोगों के ये फैट में या वसा के अंदर में घुलनशील होते हैं। इनको कहाँ पर में सुरक्षित किया जाता है या कहाँ पर में ये स्टोर होते हैं आप लोगों के? जी हाँ, तो ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स कि लीवर के अंदर में इसको जो है वो किया जाता है, लीवर के ऊपर में स्टोर होता है ये। आप लोगों ने कभी ना कभी ये सुना होगा फ्रेंड्स कि फैटी लीवर हो गया है आप लोगों का, लीवर मतलब वहां पर में फैट जो है बहुत ज्यादा जमा हो गया, क्योंकि फैटी फैट सॉल्यूबल जो विटामिन होते हैं वो क्या होते हैं, फैट में जाकर जमा होते हैं। और लीवर के पास में अगर मान लीजिए कि उसको जमा करके रखना है तो लीवर के लीवर को बहुत ज़्यादा फैट लाना पड़ेगा वहां पर में। तो फैटी लीवर होने के कारण जो है आपका लीवर फिर ठीक से काम नहीं करता। तो फैटी लीवर ये याद रखना है आप लोगों ने, इसी वजह से हो जाता है फ्रेंड्स। यकृत के अंदर में, लीवर के अंदर में जो वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं वो जमा होते हैं आप लोगों के। विटामिन के, विटामिन ई, डी और ए जो है ये ऐसे विटामिन है जो फैट सॉल्यूबल है और यकृत लीवर के अंदर में जाकर वो जमा होते हैं, संग्रह होते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है और जीवन चलाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मान लीजिए ये आपके वसा में घुलनशील विटामिन नहीं होंगे, ठीक है, तो आप लोगों का काम नहीं चल पाएगा। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों को बता दूं मैं कि एक विटामिन ऐसा है आप लोगों का जो कई सालों तक, ठीक है, बहुत बहुत, ठीक है, सालों तक जो है वो यकृत में संग्रहित होता है। वैसे वो पानी में घुलने वाला विटामिन है, लेकिन फिर भी कई दिनों तक जो है ना वो लीवर उसको बचा के रखता है, प्रोटेक्ट करके रखता है, नहीं मैं तेरे को नहीं जाने दूंगा, मैं नहीं जाने दूंगा, ठीक है, मैं नहीं जाने दूंगा, ऐसा करता है यहाँ पर मैं, ठीक है। और वो विटामिन है आप लोगों का विटामिन बी ट्वेल्व। वैसे तो है ये वाटर में घुलने वाला, लेकिन यकृत का देखिए दिल कितना बड़ा है, ठीक है, जो आपका लीवर है उसका दिल कितना बड़ा है, वो बोलता कि भाई मैं नहीं जान दूंगा, और कई सालों तक उसको जमा करके रखता है विटामिन बी ट्वेल्व को। तो विटामिन, आप लोगों से क्वेश्चन क्या बन सकता है, ध्यान से समझो आप लोग, ऐसा कौन सा पानी में घुलनशील विटामिन है जो कई वर्षों तक यकृत के अंदर में संग्रहित रहता है पानी में घुलनशील होने के बावजूद भी? अदरवाइज बाकी के जो है वो तो पानी पिया, ठीक है, बहुत ज्यादा पानी पिया, ज्यादा हो गया तो सुसु से निकल जाएंगे आप लोगों के वो बाहर पानी में घुल के। लेकिन फ्रेंड्स ये विटामिन बी ट्वेल्व जो है ना आप लोगों का, ये नहीं निकलता है। इसको कोबालामिन भी बोला जाता है, कोबालामिन, विटामिन बी ट्वेल्व को कोबालामिन बोलते हो आप लोग, कोबालामिन, ठीक है, कोबालामिन, ये याद रखना है आप लोगों ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर में पूछते हैं, प्लीज इसको याद रखिए आप सभी लोग, ठीक है। चलिए, तो मैंने क्या पढ़ा है आप लोगों को एक बार लिख दो। जमा कहाँ पर में होता है, फैट में घुलनशील वाला जो आप लोगों का विटामिन है वो कहाँ जमा होते हैं, वो आप लोग कमेंट करके बताएंगे। और ऐसा कौन सा पानी में घुलनशील विटामिन है जो पानी में घुलनशील होने के होने के बावजूद भी यकृत उसको पकड़ के रखता है, जमा करके रखता है कई सालों तक, आप लोग आंसर करके बताएंगे। What is sphygmomanometer? Sphygmomanometer क्या होता है बताइए जल्दी से, नाम सुना होगा आप लोगों ने स्फिग्मोमैनोमीटर का, ठीक है, कई बार यूज भी किया होगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया फ्रेंड। देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों के जो है ना आंसर्स आने लग गए हैं यहाँ पर मैं, ठीक है। तो अगर मैं बात बता दूं आप लोगों को, तो आप लोगों का, ठीक है, रक्त के दबाव को मापने के लिए, ब्लड प्रेशर को मापने के लिए इसका आप लोग इस्तेमाल करते हो स्फिग्मोमैनोमीटर का। यहाँ पर मैं आप देखिए ये है आपका स्फिग्मोमैनोमीटर, आप लोगों ने देखा होगा कभी ना कभी इसको, कभी ना कभी आप लोगों ने इस्तेमाल भी किया होगा इसका ब्लड प्रेशर को मापने के लिए। आजकल तो फ्रेंड्स आप लोगों को पता है वो इलेक्ट्रॉनिक वाले आ गए हैं, अदरवाइज वो पहले ज़माने में क्या होता था, इसको ऐसा बांधते थे हाथ पे और वो ऐसा टुप।
फू फू करके हवा भरते थे इसके अंदर में, इसको दबा दबा के, और वो आप लोगों का पता चलता था कि कितना आपका ब्लड प्रेशर है। देखिए ये सैमुअल, ठीक है, बाश करके एक व्यक्ति थे, सैमुअल बाश, उन्होंने 1881 के अंदर में इसका जो है इजाद किया था। ओके, आप देख सकते हो कि नॉर्मल जो ब्लड प्रेशर है आप लोगों का वो कितना रहता है, 120 से 120 बाई 80, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। सिस्टोलिक जो प्रेशर है आप लोगों का 120 और डायस्टोलिक जो प्रेशर है आप लोगों का 80 mg अगर है, इससे कम है तो इसको नॉर्मल माना जाएगा, नॉर्मल ब्लड प्रेशर माना जाएगा, ठीक है। चलिए, तो 120 80 ये जो है आप लोगों का नॉर्मल है, ये याद रखना है। नाउ फ्रेंड्स, और भी कुछ इक्विपमेंट्स है आप लोगों के जो काम आते हैं। लिपिडो केयर, ठीक है, लिपिडो केयर किसके काम आता है? लिपिडो केयर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। लिपिडो केयर किसके काम आता है? तो लिपिडो केयर याद रखना आप लोग, लिपिडो केयर जो है ये आप लोगों का, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल जो है आप लोगों का आ, काम में मापने के काम आता है। हृदय गति नहीं है यहाँ पर, मैं जो है ये कोलेस्ट्रॉल कर लेना आप लोग इसको, ठीक है, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल नापने के काम आता है, ये याद रखना है आप लोगों ने। लिपिडोमीटर, ठीक है, लिपिडो केयर। ग्लूकोमीटर जो है रक्त के अंदर में कितना ग्लूकोज है आप लोगों का, कितनी शर्करा है, उसको मापने के काम आता है। ओके, तो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं। ओके, पल्सोग्राफ या पल्सोमीटर ये है हार्ट रेट मापने के काम। लिपिडो केयर आप लोगों का लिपिड या कोलेस्ट्रॉल मापने के काम आता है। ग्लूकोमीटर आपकी ब्लड के अंदर में जो शर्करा है उसको मापने के काम आता है। तो प्लीज इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। बिहार में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियां कौन सी है? बिहार में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियां, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मार्क कीजिए आप लोग, इंपॉर्टेंट। बिहार में प्रवाहित होने वाली इंपॉर्टेंट नदियां। अगर आप लोग चाहते हो फ्रेंड्स कि ऐसे ही आप लोगों को पढ़ाता रहो तो जल्दी जल्दी से एक बार इस सेशन को जहां भी आप लोग शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जहां जहां शेयर कर सकते हो आप लोग जल्दी जल्दी से शेयर कर दीजिए, ताकि इसी तरीके से आप लोगों के लिए बहुत सारे सेशंस और कंडक्ट करवाए जा सके। ठीक है, बहुत बढ़िया। देखिए यहाँ पर मैं अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स बिहार में प्रवाहित होने वाली मुख्य नदियों की, तो आप लोगों को पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि मयूराक्षी नदी जो है ये आप लोगों की झारखंड के अंदर में झारखंड में बहती है, झारखंड में, झारखंड के अंदर में। ओके, तापी माही नदी जो है ये आप लोगों की कहाँ पर में, मध्य प्रदेश के अंदर में, एमपी और गुजरात के अंदर में बहती है, बिहार में नहीं बहती। रिहान नदी जो है आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स, ये यूपी में बहती है, यूपी में, यूपी मध्य प्रदेश के अंदर में। ओके, तो ये तीन तो आप लोगों ने ऑप्शन को एलिमिनेट कर डाला। गंगा, सोन, गंडक और कोसी, ये तीन नदियां जो है आप लोगों की, ये चार नदियां जो है ये इंपॉर्टेंट नदियां जो बिहार के अंदर में बहती है। आगे में मैं मैप के थ्रू भी आप लोगों को समझाऊं, लेकिन उससे पहले आप लोगों को बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि जो आप लोगों का यहाँ पर मैं आप लोग देख सकते हो कि बिहार के लिए जो कोर्स चल रहा है Teaching pariksha के ऊपर में, उसका जब तक आपका नोटिफिकेशन नहीं आ जाता उससे पहले तक आपके बहुत ही प्राइस डाउन है, क्योंकि नोटिफिकेशन आने के से पहले जो बच्चा पढ़ाई कर रहा है वही असली बच्चा है जो सिलेक्शन लेगा। तो सिलेक्शन लेने वाले बच्चों के लिए है ये छः महीने और नौ महीने के लिए आप लोग seven six one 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 zero one one zero one के ऊपर में कॉल करके जानकारी हासिल कर सकते हो, ठीक है। तो देख सकते हो आप लोग फ्रेंड्स, ये गंडक नदी है, ठीक है, आप लोगों की, ओके। ये कोसी नदी आप लोग यहाँ पर में देख सकते हो आप लोग, ये पुनपुन नदी आप लोगों को दिख रही है यहाँ पर में, पुनपुन नदी, और ये है सोन नदी, तो ये इंपॉर्टेंट नदी है। बाकी इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर में महानंदा नदी भी दिख रही होंगी। अगर मैं वो यहाँ पर मैं बात करूँ ना आप लोगों के ये मयूर राक्षी नदी, ये पहले बिहार में थी, पहले थी बिहार के अंदर में, लेकिन अब झारखंड अलग होने के कारण अलग हो गई है यहाँ पर में, ठीक है जी। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं। डायबिटीज मापने की मशीन को ग्लूकोमीटर ही बोलेंगे, क्योंकि वो ब्लड के अंदर में शर्करा की जांच कर रहा है आप लोगों का, ग्लूकोमीटर बोला जाता है उसको, ग्लूकोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट, पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे ये बताना है आप लोगों ने। Who was the founder of Pataliputra. Bihar से रिलेटेड क्वेश्चन है आप लोगों का, बताएंगे जल्दी से कि पाटलिपुत्र के संस्थापक किसको माना जाता है। पाटलिपुत्र के संस्थापक किसको मानते हो आप लोग? पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? वेरी गुड फ्रेंड, बहुत बढ़िया। देखिए अगर मैं बात करूं आप लोगों से ना यहाँ पर मैं पाटलिपुत्र के संस्थापक, तो पाटलिपुत्र जो है फ्रेंड इसकी स्थापना की थी उदयन ने, ठीक है, उदयन। तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उदयन, ठीक है, उदयन। कई सारे लोग अजातशत्रु को भी मानते हैं, लेकिन बिहार के अंदर में जो एग्जाम हुई थी आप लोगों की, बिहार में पूछा गया क्वेश्चन है आप लोगों का, तो बिहार के अंदर में इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप लोगों का उदयन ही माना गया था और उदयन ने ही की थी। उदयन ने इसको अपनी राजधानी भी बनाई थी, राजधानी, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने, राजधानी बनाई थी। पाटलिपुत्र का नाम पटना किसने किया था ये आप लोग बता सकते हो मुझे? पटना किसने कर दिया था नाम बदल के? ये आंसर आप लोग करेंगे कमेंट करके जल्दी से। नाम बदल दिया था इसने, किसने? आंसर बताओ। वह कौन सा प्रथम मुगल बादशाह था जो अंग्रेजों का पेंशन भोगी बन गया? देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को पता है मुगल बादशाह जो है उन लोगों का बहुत बड़ा इतिहास है, मुगलों का, मुगल्स का, ठीक है। बाबर आए, ठीक है, जिन्होंने भारत के ऊपर, भारत में इसकी स्थापना की। बाबर का बेटा हुमायूं आया, ठीक है, हुमायूं ने भी कोशिश की, पंद्रह साल तक बाहर रहा वो, फिर से मुगल साम्राज्य की स्थापना की। अकबर द ग्रेट, ठीक है, अकबर, उसके बाद में जो है फ्रेंड जहांगीर, शाहजहां, इस तरीके से आए। लेकिन धीरे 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 मुगल मुगल सल्तनत कमजोर हो गई। और ऐसा पहला मुगल बादशाह कौन था जो अंग्रेजों के अधीन आ गया, अंग्रेजों के पेंशन भोगी बन गया, ठीक है। तो आंसर क्या होगा आप लोगों का? शाह आलम, ठीक है, जिसको शाह आलम द्वितीय या शाह आलम दो भी बोला जाता है, शाह आलम दो, ये याद रखना है आप लोगों ने, जिसने अंग्रेजों के अधीन आ गया था, अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार कर ली थी, अंग्रेजों से पैसे लेता था, पेंशन लेता था और मस्त पैकी अपने लाल किले में ही बैठा रहता था। ये बोला था कि पैसे दे दो, मैं तुमसे कोई युद्ध नहीं करूंगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये याद रखना है आप लोगों ने, शाह आलम द्वितीय था जो अंग्रेजों का पेंशन भोगी बन गया था, ठीक है। फिर उसके बाद में उनका जो बेटा है, शाह आलम दो का बेटा, जिसका नाम था अकबर दो, थोड़ा सा ये भी क्रोनोलॉजी याद रख लो, अकबर दो, इन्होंने क्या किया था, राजा राममोहन रॉय को, राजा राममोहन रॉय, राजा राममोहन रॉय को राजा की उपाधि दी थी।
राजा राम मोहन रॉय जो है इनको राजा की उपाधि दी थी अकबर दो ने, और इनको लंदन भी भेजा था अपने पैसे बढ़वाने के लिए, लंदन, लंदन। तो अपनी पेंशन बढ़ाने के लिए, अपनी पेंशन बढ़वाने के लिए राजा राम मोहन रॉय को लंदन किसने भेजा था? अपनी पेंशन बढ़वाने के लिए राजा राम मोहन रॉय को लंदन किसने भेजा था? तो वो भेजा था अकबर दो ने। बोला कि यार देखो तुम्हारी चाची है यार, देखो रा, राम चाची है तुम्हारी, एक को साड़ी दिलाता हूँ दूसरी नाराज़ हो जाती, दूसरी को दिलाता हूँ तीसरी नाराज़ हो जाती, ठीक है, तो पैसे की कमी है यार, एक तो इतने कम पैसे दे रहे हैं लोग, थोड़ा जाके बात कर दादी अम्मा से उधर में, बोल उनको थोड़ा बता करके कि भाई देखो इधर में महंगाई वहंगाई बढ़ गई हमारे तरफ में, कुछ करो थोड़ा आगे पीछे सोचो, ठीक है। तो राजा राम मोहन रॉय को जो है उन्होंने अपनी पेंशन बढ़वाने के लिए लंदन भेजा था। बट क्या हुआ फ्रेंड्स, बड़े दुर्भाग्य की बात है कि राजा रा, राजा राम मोहन रॉय जो है वो गए लंदन, लंदन गए, ठीक है, बट वो वापस नहीं आ पाए। ब्रिटेन में लंदन के पास में एक जगह है ब्रिस्टल नाम की, ब्रिस्टल, वहाँ पर में उनकी मृत्यु हो गई थी। ब्रिस्टल नाम की जगह पर राजा राम मोहन रॉय की मृत्यु हो गई थी, वो वापस नहीं आ पाए, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। तो अकबर द सेकेंड शाह आलम दो का बेटा था, और शाह आलम दो के बेटा अकबर, और अकबर का बेटा था फिर बाद में आप लोगों का अकबर द्वितीय का जो बेटा था वो था, ठीक है, बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह दो जिसको बोला जाता है, आखिरी बादशाह था ये, ठीक है। तो तीन आखिरी के जो तीन बादशाह थे वो पेंशन भेगी, भोगी बने थे अंग्रेजों के, शाह आलम दो, अकबर दो और बहादुर शाह जफर, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर जिसने कर डाला उसकी लाइफ झिंगा लाला। बताओ जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया फ्रेंड, देखिए आप लोगों के आंसर्स आने स्टार्ट हो गए। Acid present in the gastric juice, आमाशय में जो रस प्रस्तुत, अ, प्रेजेंट होता है या उपस्थित होता है हमारे बॉडी के अंदर में, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, गैस्ट्रिक जूस। जो आमाशय का है हमारा वो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, एच सी एल, ये याद रखना है आप लोगों ने, H C L, hydrochloric acid, H C L, okay. उसके बाद में compound present in the bones, हड्डियों के अंदर में जो होता है आप लोगों का वो होता है कैल्शियम फॉस्फेट, ठीक है, कैल्शियम फॉस्फेट। तो ए की जोड़ी दो के साथ लगने वाली है और बी की जोड़ी तीन के साथ में लगने वाली है, ठीक है, दो तीन, तो ये वाला आंसर नहीं हो सकता आप लोगों का, और, अ, ये हो सकता है, ये वाला आंसर नहीं हो सकता। तो ऑप्शन को गोली मारो, सबसे पहले गोली मार भेजे में, ठीक है, ऑप्शन शोर करता है, ये वाला गाना गा के इसको दो गोली मार दो पहले तो। उसके बाद में फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं एसिड प्रेजेंट इन विनेगर और, अ, सोरिंग ऑफ मिल्क, दूध का खट्टा होना, तो दूध जो है खट्टा किसके कारण हो जाता है, ठीक है।
ओके, तो दूध जो है खट्टा किसके कारण होता है फ्रेंड्स? तो आप लोगों को ये याद रखना है, आप लोगों का लैक्टिक एसिड के कारण जो है वो दूध आप लोगों का खट्टा होता है। और बाद में एसिटिक एसिड जो विनेगर में प्रेजेंट है वो है एसिटिक अम्ल आप लोगों का। तो आंसर जो है डी की जोड़ी वन के साथ में लगनी है आप लोगों की, डी की जोड़ी वन के साथ में लगनी है, तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सिंपल सी बात है, ठीक है, ओके। जी हाँ, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया के कारण ही आप लोगों का जो है वो आप लोग दही वगैरह भी बनाते हो। तो देखो एसिटिक एसिड जो है वो विनेगर के अंदर में पाया जाता है आप लोगों का, ये डायरेक्टली याद रखना है आप लोगों ने। चींटियों के अंदर में क्या पाया जाता है? चींटी ने काटी, ठीक है, चींटी चाहा, ची-, वो एक गाना आया था चींटी पहाड़ चले मरने के वास्ते, लड़की करे फैशन लड़कों के वास्ते, वो एक गोविंदा का गाना था। वैसे वो गलत है, लड़कियां फैशन लड़कों के वास्ते नहीं करती, लड़कों को गलत फहमी है, ठीक है, वो अपने सहेलियों को जलाना चाहती है, लड़कों को लगता है कि मेरे लिए की करके, ऐसे नहीं होता है, ठीक है। तो चींटी जो है आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स, एंड स्टिंग ये याद रखेंगे आप लोग, ये आप लोगों का हो जाएगा, ओके। बाकी फ्रेंड्स एक आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ भी है, मैं आपको बता दूं, पेड कोर्स के अंदर में ना आप लोगों के लिए इस प्रकार के, अ, साइंस का एक पूरी की पूरी बुक आपको प्रोवाइड की जा रही है, अ, ई बुक के अंदर में, जो भी पेड वाले बच्चे हैं उन लोगों के लिए। तो जो भी, अ, है उनको बता दूं, आपका दो दिन के अंदर में आप लोगों को मिल जाएंगी इस तरीके से पूरा का पूरा ग्राफिकल, और इसमें जैसे कि BPSC 1997 के अंदर में क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, आप लोगों का वो आप लोगों को मिल जाएगा। इकाई क्या है आप लोगों की पूरी की पूरी साइंस से रिलेटेड। उसके अलावा इस तरीके का आपके नोट्स मिलेंगे आपको कि एक्यूमुलेटर का मतलब क्या होता है, विद्युत जो ऊर्जा का संग्रह करने वाला यंत्र है वो आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में एमीटर, ठीक है, एमीटर क्या होता है, BPSC 2018-19 की एग्जाम में पूछा था, विद्युत धारा जो इलेक्ट्रिक करंट है उसको मापने के लिए आप लोग एमीटर का इस्तेमाल करते हो, ओके, तो एमीटर का इस्तेमाल करते हो, ये आप लोगों को मिल जाएगा यहाँ पर मैं इस तरीके से आप लोग। तो ये पूरी की पूरी जो है आप लोगों की, अ, जो है आप लोगों को एक, अ, बुक मिलने वाली है, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड्स, अ, और भी देख सकते हो आप लोग इस प्रकार से पूरा का पूरा आप लोगों को मिलने वाला है एक बुक के फॉर्मेट के अंदर में बहुत जल्दी। गांधी जी ने अपना जो पहला जो सत्याग्रह था फ्रेंड्स वो कहाँ पर में स्थापित किया था, ज-, कहाँ किया था, ये आप लोग बता दीजिए, ठीक है, ये बताइए जल्दी जल्दी से आप लोग। गांधी जी का पहला सत्याग्रह कहाँ पर में हुआ था? वो साउथ अफ्रीका में हुआ था। गांधी जी ने वहां पर में एक संस्था की स्थापना की थी, उस संस्था का नाम बताइए जो साउथ अफ्रीका में की थी गांधी जी ने संस्था की स्थापना, साउथ अफ्रीका के अंदर में। तो गांधी जी ने जो साउथ अफ्रीका के अंदर में संस्था की स्थापना की थी फ्रेंड्स, उसका नाम है नटाल कांग्रेस। ये याद रखना है आप लोगों ने, नटाल कांग्रेस की स्थापना गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में की थी। साबरमती आश्रम तो इंडिया में, भारत में किया था उन्होंने, ठीक है। कम्युनिस्ट पार्टी का गांधी जी से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, और लेबर यूनियन का भी गांधी जी से कोई लेना देना नहीं है। तो गांधी जी ने क्या किया था फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में, दक्षिण भारत में जब वो थे वहां पर में, ठीक है, 1894 से 95 के बीच में नटाल नाम की जगह है, साउथ अफ्रीका में नटाल नाम की जगह, वहां नटाल कांग्रेस की स्थापना की थी, ठीक है, गांधी जी ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं। नेशनल वाटरवे नंबर दो is located on which river? दूसरे नंबर का जो वाटरवे है आप लोगों का, वाटरवे नंबर टू, बताइए जल्दी जल्दी से इसका आंसर क्या होगा आप लोगों का। नेशनल वाटरवे नंबर टू।
नेशनल वाटरवे, राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर दो कौन से नदी के ऊपर में स्थित है? ठीक है, ये ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर में स्थित है, ये याद रखना है आप लोगों ने। अगर मैं नेशनल वाटरवे नंबर राष्ट्रीय जलमार्ग एक की बात करूं आप लोगों से, नंबर वन की बात करूं, तो आंसर क्या होगा? वो होगा गंगा नदी के ऊपर में आप लोगों का। ठीक है, ध्यान से समझना मेरी बात को आप लोग, क्योंकि बिहार में, बिहार से भी इसका लेना देना है। यहाँ पर मैं आप लोग देखोगे फ्रेंड्स, प्रयागराज से, इलाहाबाद से स्टार्ट करते हुए, इलाहाबाद में यहाँ से स्टार्ट करते हुए ये जो गंगा नदी है इसके ऊपर में आप लोगों का हल्दिया तक, ठीक है, यहाँ पर में ये जो है आपका, ये है नेशनल वाटरवे नंबर वन, और ये बिहार से भी जाता है, यूपी, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल से जाता है ये, मतलब जल मार्ग, पानी से जाने वाला रास्ता, पानी के ऊपर से। तो बिहार, बिहार में कौन सा वाला राष्ट्रीय जल मार्ग जाता है आप लोग कमेंट करके बताओ। पहला वाला जाता है, कौन से नदी पे बना है राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक? ठीक है, ये BPSC के एग्जाम में आया था आप लोगों का, इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है, जोड़ियां मिलाने के फॉर्मेट के अंदर में। तो राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक जो है वो बिहार में से जाता है, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स अगर मैं आप लोगों से बात करूं, ये देखिए आप लोग, ठीक है, हल्दिया टू इलाहाबाद, या फिर आप लोग इलाहाबाद टू हल्दिया बोलो, एक ही बात है वो, ठीक है, राष्ट्रीय जलमार्ग आप लोगों का। उसके बाद में अगर मैं दूसरे नंबर की बात करूं, दूसरा नंबर वाला, तो आप लोग देखोगे यहाँ पर मैं ये सादिया नाम की जगह है आप लोगों का, ठीक है, सादिया नाम की जगह है, ये आपको मिलेंगी जगह आसाम के अंदर में, ठीक है, आसाम में, वहां से लेकर धुबरी नाम की जो जगह है वहां तक है। तो सादिया से धुबरी तक है ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर में, क्योंकि यहाँ से ये नदी फिर बांग्लादेश में चली जाती है ना, इस वजह से। तो नेशनल वाटरवे नंबर दो ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर में बना हुआ है। तो एटलीस्ट आप लोग दो याद रखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है, आप लोग कर पाओगे। अगर मैं बात करूँ नेशनल वाटरवे नंबर तीन की, तो यहाँ पर मैं आप देखोगे ये केरल के अंदर में है आप लोगों का, ठीक है, वेस्ट कोस्टल कैनाल इसको बोला जाता है, कोल्लम टू कोका जो आप लोगों का कोट्टापुरम है वहां पर में, केरल में, वो नेशनल वाटरवे नंबर तीन। तो आप लोग पहले तीन याद रख लोगे तो भी चल जाएगा। पहला, ठीक है, आप लोगों को ये याद रखना है आप लोगों ने गंगा नदी पे, दूसरा ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर में, और तीसरा वाला जो है ये कैनाल बनाया गया है, वेस्ट कोस्टल कैनाल उसको बोलते हैं, उसके ऊपर में, कैनल के ऊपर में, एक नहर के ऊपर में। तो प्लीज पहला और दूसरा तो भी याद रख लो आप लोग, बिहार में पहला वाला है, ओके। तो ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर में राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर दो है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में कभी भी आप लोगों से पूछ सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। नालंदा विश्व विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे ये बताएंगे आप लोग सभी लोग जल्दी से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन है? नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक, देखिए फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि मैं अपने तरफ से अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, आप लोग भी जल्दी जल्दी से जहाँ जहाँ भी शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में जल्दी जल्दी से शेयर कर देंगे। और जिन्होंने भी अब तक सेशन को लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे, ताकि ऐसे ही मोटिवेशन के साथ में मैं आप लोगों को और अच्छे से पढ़ा सकूँ, ठीक है। तो आपको याद रखना है फ्रेंड्स कि नालंदा विश्वविद्यालय जो है इसकी स्थापना गुप्ता राज्य के समय में हुई थी, गुप्ता वंश के समय में। ये भी एक क्वेश्चन बनता है, किसके समय में हुई थी? गुप्ता वंश के समय में। और ये कुमार गुप्त वन नाम के जो राजा थे उन्होंने की थी, कुमार गुप्त वन ने, ठीक है। मैं एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछूं, नालंदा विश्वविद्यालय की रिपेयरिंग किसने कराई थी? रिपेयर, रिपेयरिंग किसने करवाई थी या रिवाइव किसने किसने किया था? बता सकता है कोई मेरे को ये इस क्वेश्चन का आंसर? क्योंकि ये भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछेंगे, ठीक है, किसने किया था? तो धर्मपाल करके एक राजा था आपका पाल वंश का, पाल वंश का एक राजा था, पाल वंश का एक राजा जिसका नाम था धर्मपाल, धर्मपाल, ठीक है, धर्मपाल। तो उसने इसकी रिपेयरिंग करवाई थी, ये भी याद रखना आप लोग, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप लोगों का। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त एक ने की थी। प्लीज ये एक लगाकर एक बार लिख दो कमेंट में, क्योंकि ना एक क्वेश्चन मैंने देखा था आप लोगों का फ्रेंड्स यूपी पीजीटी की एग्जाम के अंदर में, जिसमें कुमारगुप्त वन, कुमारगुप्त टू ऐसा दिया हुआ था ऑप्शन में। तो एक बार ये लिख दो आप लोग वन के साथ में कुमारगुप्त वन, ताकि आप लोगों को याद हो जाए हमेशा हमेशा के लिए। रिपेयरिंग किसने करवाई थी? तो धर्मपाल ने करवाई थी, ये याद रखना है आप लोगों ने। पाल वंश का था संस्थापक के, पाल वंश का शासक था वो। ओके, अच्छा, इसको, इसको खत्म किसने किया था? नालंदा विश्वविद्यालय जो है इसको इसको समाप्त किसने किया था? आग किसने लगा दी थी इसके अंदर में? तो ये क्वेश्चन आ जाए आप लोगों से, तो आग लगी, आग लगा दी थी यहाँ पर में इसने, ठीक है, बख्तियार खिलजी ने, बख्तियार, बख्तियार खिलजी ने, ठीक है, बख्तियार खिलजी जो था उसने जो है फ्रेंड्स एटीन नाइन, अ, इलेवन नाइन्टी थ्री के अंदर में, इलेवन नाइन्टी थ्री के अंदर में यहाँ पर में इसमें आग लगा दी थी बख्तियार खिलजी ने। ये भी याद रखना है आप सभी लोगों ने, बख्तियार खिलजी ने, ठीक है। एक इसके ऊपर में ना, अ, बशीर बद्र का एक बहुत अच्छा शेर मुझे याद आ रहा है, और कुछ लोग जो ऐसे होते हैं ना, ये जो बिल्कुल, अ, दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं, दूसरों की मेहनत खराब करते हैं, तो ऐसा इसने जो आग लगा दिया यहाँ पर में, ठीक है। लोग तरस जाते हैं एक घर बनाने में, लोग तरस जाते हैं एक घर बनाने में, ये बिल्कुल तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। लोग तरस जाते हैं घर बनाने में, ये तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। Who among the following build the first Mahabodhi temple at Bodh Gaya? Bodh Gaya के अंदर में महाबोधि टेम्पल का निर्माण किसने करवाया था? महाबोधि टेम्पल। देखिए फ्रेंड्स, महाबोधि टेम्पल जो है ना वो उस जगह पे बना हुआ है जहां पर में जो गौतम बुद्ध है, ठीक है, उनको, ठीक है, जो बुद्ध है उनको निर्वाण प्राप्त हुआ था, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उनको, ठीक है। कौन सा ट्री था वो? पीपल का वृक्ष था, पीपल का वृक्ष था, उसके नीचे में बैठकर उनको प्राप्ति हुई थी। वहीं पर महाबोधि टेम्पल बनाया गया, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर में इसको शामिल किया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको अशोका ने बनवाया था, बाद में फिर बहुत सारे और भी राजा है जिन्होंने इसके अंदर में निर्माण कार्य दिया है अपना। तो आंसर आप लोगों का अशोका हो जाएगा। यूनेस्को की विश्व धरोहर की अंदर में इसको शामिल किया गया है, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। विश्व धरोहर है ये, पूरे दुनिया का एक धरोहर है भारत के पास में, इसकी सुरक्षा करना जिम्मेदारी है हमारी, ठीक है। Now friends, the capital of Anga Mahajanapada correspond to which city of present day Bihar? बताइए। अंग महाजनपद बिहार में था, अभी आपको बताया मैंने, अंग महाजनपद जो है ये बिहार में था, और ये दुनिया का क्या था? पहला, ठीक है, प्रथम गणतंत्र, प्रथम। आप लोगों को, आप लोगों को जो है प्राउड फील नहीं हो रहा क्या कि पूरे दुनिया के अंदर में जो आज डेमोक्रेसी है, अमेरिका जो इतना यहाँ पर में जो है ना, यहाँ पर में ताया जी बन के फिरता है आप लोगों का कि हम डेमोक्रेसी, हम डेमोक्रेसी है, हम पहली डेमोक्रेसी है। अरे बेल, तुम लोग पहली डेमोक्रेसी हो। हमारे भारत में आओ, हमारे बिहार में आओ, आपको पता चलेगा कि क्या है डेमोक्रेसी, ठीक है। पच्चीस सौ साल पहले।
तो फ्रेंड्स आज ये वैशाली में मिलेगा, वैशाली उनकी राजधानी हुआ करती थी, ये याद रखना है आप लोगों ने, वैशाली के अंदर में, ठीक है, वैशाली उनकी राजधानी थी, भागलपुर नहीं, वैशाली उनकी राजधानी थी। ओके, अंग महा, आप, आप लोगों की अंग महाजन, अंग महाजनपद की जो बात कर रहा है आप लोगों का ना जो फ्रेंड्स, उसकी राजधानी थी भागलपुर आप लोगों की, ठीक है, भागलपुर अंग महाजनपद की। अगर आप लोगों से वज्जी महाजनपद की राजधानी आप लोगों से पूछे, वज्जी महाजनपद की, ठीक है, वज्जी महाजनपद की, तो आप लोगों का हो जाएगा वैशाली, ठीक है। तो अंग महाजनपद नहीं, यहाँ पर मैं आप लोगों को ये याद रखना है फ्रेंड्स, आप लोगों का, ठीक है, प्रथम महाजनपद था आपका वज्जी, ओके, बिहार से ही, ओके, और भा-, भागलपुर जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों का अंग महाजनपद की राजधानी थी। तो थोड़ा सा मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं ये देखोगे आप लोग, ये वज्जी महाजनपद है जिसकी राजधानी थी वैशाली, वैशाली, ठीक है, वैशाली। और ये है अंग महाजनपद, अंग महाजनपद जिसकी राजधानी थी भागलपुर, भागलपुर, ओके, ये याद रखना है आप लोगों ने, अंग महाजनपद की राजधानी थी भागलपुर, ओके, तो ये याद रखना है आप लोगों ने। चंपा थी जो आज भागलपुर में पड़ता है, उसको चंपा कहा जाता था उस समय में, ठीक है, इसकी राजधानी चंपा थी, अंगा की चंपा, बट वो आज के भागलपुर के अंदर में आती है, वो आज के भागलपुर के अंदर में, ठीक है, ये याद रखना आप लोग। जी हाँ, सुधांशु मिश्रा जी, कर दिया मैंने उसको करेक्ट, ठीक है। तो वज्जी की जो राजधानी है वो आप लोगों की वैशाली है और अंग की चंपा थी जो आज के भागलपुर के अंदर में स्थित है। हो गया आप लोगों का डाउट क्लियर यहाँ पर मैं, ठीक है, चलिए। तो ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये यहाँ पर में है वज्जी आप लोगों का और ये था अंग। अंग का महाभारत के अंदर में भी उल्लेख किया गया, किससे जोड़ा गया बता सकते हो आप लोग? अंग का महाभारत के अंदर में भी उल्लेख किया गया है एक जगह पे, किसके साथ में जोड़ा गया वो आप मेरे को कमेंट करके बताएंगे। क्या आप लोगों को ये राजधानियों की लिस्ट चाहिए तो आप लोग Teaching pariksha ऐप के अंदर में जो है ना फ्रेंड्स, वहां पर मैं आप लोगों को मिल जाएगी ये लिस्ट पूरी की पूरी। नेक्स्ट, बिहार में पहली नौपाषाण संस्कृति कहाँ पर में देखने के लिए मिली आपको? नौपाषाण, देखिए नौपाषाण संस्कृति बिहार के अंदर में कहाँ पर में आपको देखने के लिए मिली थी, ये क्वेश्चन पूछा गया है। आप लोगों को पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि हमारा जो इतिहास है, ठीक है, वो ऐसा नहीं है कि अभी बस 2300 साल पहले शुरू हुआ है और उससे पहले हमारा इतिहास नहीं था या इंसान नहीं थे। उससे पहले से भी इंसान थे फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप लोगों ने, इंसान बहुत पहले से है। तो आप लोगों को याद रखना है कि जो इंसानों का इतिहास है अभी से पहले, अगर मान लो हम यहाँ है तो उससे पहले हम लोग पाषाण युग में थे। पाषाण में, पाषाण युग का मतलब होता है जहां हम लोग पत्थरों का इस्तेमाल करते थे, नंगू पुंगू घूमते थे, ठीक है। तो तीन कालखंडों में उसको बांटा जा सकता है, ठीक है, पूरा पाषाण, ठीक है, पूरा पाषाण, मध्य पाषाण और नौ पाषाण, ठीक है। तो बिहार में नौ पाषाण युग के जो सबूत आप लोगों को मिले हैं वो कहाँ पर में मिले, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ये चिरांद नाम की एक जगह है, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है ये आप लोगों का पॉइंट, एनसीईआरटी के अंदर में, तो याद रखना आप लोग, ये आपको सारण डिस्ट्रिक्ट के अंदर में मिलेगा, सारण डिस्ट्रिक्ट में, सारण में चिरांद नाम की जगह। बहुत फेमस क्वेश्चन है, एग्जाम में आप लोगों से पूछा जा सकता है, प्लीज इसको याद रखिए आप लोग, ठीक है।
तो नौ पाषाण युग जो है आप लोगों का वो चिरांद, बिहार के अंदर में चिरांद नाम की जगह है और सारण डिस्ट्रिक्ट के अंदर में आप लोगों को ये मिलेंगी, ठीक है। चिरांद ये यहाँ पर में आप लोग देख सकते हो, नौ पाषाण मतलब वहां पर में जो है हमारे जो नौ पाषाणी युग के जो पूर्वज थे वो रहा करते थे, मतलब आज से करीब दस हजार साल पहले की बात है, वो हमारे पूर्वज यहाँ पर में रहा करते थे, ठीक है। चलिए उसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि पैलियोलिथिक एज के सबूत आप लोगों को कहाँ पर में मिले हैं, ये करना है आप लोगों ने, ये इंपॉर्टेंट वाला, ठीक है। पूरा पाषाण युग के सबूत कहाँ मिलते हैं, पूरा पाषाण युग के तो मुंगेर और नालंदा में आप लोगों को मिले हैं, ठीक है। नौ पाषाण युग के सबूत आप लोगों को चिरांद में मिले हैं, चेचर में मिले हैं, वैशाली के अंदर में, ठीक है। इसके अलावा जो है आप लोगों का चालकोलिथिक एज, चालकोलिथिक का मतलब होता है जब आप लोग तांबे का इस्तेमाल करते थे, चालकोलिथिक मतलब कॉपर का इस्तेमाल करने वाला समयकाल, जब कॉपर का इस्तेमाल या तांबे का इस्तेमाल हम लोग करते थे, तांबा, ठीक है, तांबे का जब हम इस्तेमाल करते थे उसको बोलते हैं। तो चिरांद में, चेचर में, चंपा में, तारा, ठीक है, ताराधी के अंदर में, इन सारी जगहों के ऊपर में आपको चालकोलिथिक एज के भी सबूत मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, भूकंप के दौरान पृथ्वी की सतह पर एक बिंदु है जो प्रत्यक्ष रूप से फोकस के रूप के ऊपर होता है। बताइए, अर्थक्वेक जब आता है तो एक during an earthquake blank is the point on the earth surface directly above the focus. मान लीजिए यहाँ पर मैं भूकंप आया है, ठीक है, यहाँ पर मैं आप लोगों का जो है क्या है फ्रेंड्स, फोकस है, जहां पर मैं भूकंप की शुरुआत हुई, जहां भूकंप स्टार्ट होता है, जहां पर मैं भूकंप स्टार्ट होता है उसको क्या बोलते हो आप लोग, उसको बोलते हो आप लोग फोकस, ठीक है, फोकस। फोकस के जस्ट ऊपर में अगर आप जाओगे यहाँ पर मैं, ठीक है, यहाँ पर मैं अगर आप जाओगे फोकस के जस्ट ऊपर के अंदर में यहाँ पर में, तो ये कौन सी जगह होती है, इसको क्या कहा जाता है, ठीक है, ठीक है, इसको आप लोग क्या बोलते हो, इसको आप लोग एपी सेंटर बोलते हो, एपी सेंटर, ये याद रखना है आप लोगों ने, एपी सेंटर। सिस्मो जो आप लोगों का सिस्मो सेंटर है फ्रेंड्स, ये वह जगह होती है जहां से भूकंप को मैनेज किया जाता है, भूकंप की निगरानी रखी जाती है। और ऊपरी केंद्र या फिर आप लोगों का जो उप केंद्र है या उप बिंदु है, ठीक है, फोकस के जस्ट ऊपर होता है एपी सेंटर, जहां पर मैं जो फोकस के जस्ट ऊपर में, यहाँ अगर भूकंप आया है तो जमीन के ऊपर में यहाँ पर में आपका एपी सेंटर होगा, ठीक है। जस्ट देखिए यहाँ पर में ये फोकस है, यहाँ पर में जस्ट उसका ऊपर में एपी सेंटर आप लोगों का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। एक विटामिन जिसको अपनी गतिविधि के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है, मतलब कोबाल्ट रहेगा तभी वो काम कर पाएगा, अदरवाइज वो काम नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो जिंदा रहने के लिए तेरी कसम कोबाल्ट की जरूरत है सनम, ठीक है।
ओके, तो देखिए एक विटामिन जिसको अब जो बोल रहे हैं कि सर कब तक पढ़ाई होगी, तो आप ये पूछिए कि आपको जॉब कब तक चाहिए, जॉब कब तक चाहिए आपको, आपके परिवार को जो है सुविधाएं आपको देनी है कि नहीं देनी है। बाकी जो इतने सारे करोड़ों लोग बैठे हुए हैं, बिहार तीसरे नंबर पे आता है आप लोगों का जनसंख्या के मामले में, ठीक है, तो आपको जॉब उन बाकी लोगों को, बाकी लोगों की तरफ जाने देनी है या आप लोगों ने लेनी है? जो वैकेंसी है उसके अंदर में भी भ्रष्टाचार होकर मान लो कम हो गया वहाँ आप लोगों का, ठीक है, और वैकेंसी कम हो गई, तो क्या फिर इंतजार करोगे अगले बार तक का? जब पढ़ा रहा हूँ, जब बता रहा हूँ, तब उस समय कर लो, ठीक है। तो कोबाल्ट जो है फ्रेंड्स उसकी आवश्यकता होती है, तो कोबालामिन को होती है, और कोबालामिन जो है आप लोगों का विटामिन बी ट्वेल्व है। विटामिन बी ट्वेल्व जो है आप लोगों को पता है फ्रेंड्स, ये ईयर्स तक, बहुत ही सालों तक एक जगह पे स्टोर रह सकता है। कौन सी जगह पे स्टोर रहता है वो? कई सालों तक, कई सालों तक यहाँ पर में रहता है आप लोगों का स्टोर। तो विटामिन बी ट्वेल्व ये याद रखना है आप लोगों ने, इसको कोबाल्ट की जरूरत होती है, इसी को कोबालामिन बोला जाता है आप लोगों का, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, विटामिन बी ट्वेल्व जो है इसको कोबालामिन के नाम से जाना जाता है, ठीक है, कोबालामिन। इसको कई बार साइनो कोबालामिन भी बोलते हैं, लेकिन जो मेन नाम है इसका साइनो कोबालामिन है आप लोगों का, ठीक है, साइनो कोबालामिन या कोबालामिन। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे आप सभी लोग, कोबालामिन बी ट्वेल्व, और ये कोबाल्ट के मदद से ही जिंदा मतलब रह सकता है। अगर कोबाल्ट नहीं है, कोबाल्ट नहीं है तो ये हमारे बॉडी के अंदर में नहीं रह पाएगा, ठीक है। कोबाल्ट जो है आप लोगों को या, या कोबालामिन या जो बी ट्वेल्व है ये हमारे लीवर के अंदर में, यकृत के अंदर में रहता है, ये याद रखना है आप लोगों ने, यकृत के अंदर में, ठीक है, यकृत के अंदर में। सर आप पढ़ाइए, लोग टाइम पास कर, बिल्कुल गुड्डू जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, ठीक है। इन लोगों को ये नहीं समझ में आ रहा कि भाई इनका पेपर है और इन लोगों को पास करना है, खुद पेपर देनी है। यहाँ मेरी फीवर है मुझे, ठीक है, चार पाँच दिन से, और फिर भी मैं कंटिन्यूसली क्लास ले रहा हूँ, कल ले नहीं पाया, आज लिया है। उनको पढ़ना नहीं, उनको जॉब नहीं चाहिए, मतलब क्या? तो फिर भारत के अंदर में जॉब की कमी नहीं है, भारत के अंदर में वो मेहनत करने वाले लोगों की कमी है बेसिकली, ठीक है। तो पृथ्वी की ऊष्मा से प्राप्त होने वाली ऊष्मा को क्या कहा जाता है, ये भी आप लोग बता दीजिए। पृथ्वी से जो प्राप्त ऊर्जा होती है उसको क्या कहते हैं आप लोग, ठीक है। पृथ्वी से प्राप्त होने वाली ऊर्जा को, जो पृथ्वी के अंदर से आप लोगों को मिलती है ऊर्जा, उसको क्या कहा जाता है? तो उसको जो है फ्रेंड्स आप लोग जियोथर्मल एनर्जी बोलते हो, ये याद रखना है आप लोगों ने। क्या बोला जाता है उसको? जियोथर्मल एनर्जी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों का, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं, तो प्लीज इसको याद रखेंगे आप सभी लोग। आ, किसी भी तरीके से एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं। आपको दिखा भी देता हूँ कैसे होता है ये जियोथर्मल एनर्जी, कैसे काम करती है आप लोगों की, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोग देखिए फ्रेंड्स कि हमारी अगर मान लीजिए पृथ्वी है, तो हमारी जो पृथ्वी है उसके अंदर में बहुत सारी ऊर्जा है, ठीक है। हमारी पृथ्वी के अंदर में, ये हमारी पृथ्वी है मान लीजिए, तो पृथ्वी के अंदर में गर्माहट है बहुत सारी। अगर हमने किसी भी तरीके से यहाँ पर में पानी गर्म, ठंडा पानी डाल दिया और यहाँ से हम लोगों ने इसमें से ऐसा इधर साइड से गर्म पानी निकाल लिया, तो यहाँ पर में पानी क्या होगा, गर्म हो जाएगा। तो पृथ्वी की ऊर्जा का इस्तेमाल हम लोग कर रहे हैं पानी को गर्म करने। अब ये पानी का आप जो इस्तेमाल करना चाहो कर लो, टरबाइन पे छोड़ के इलेक्ट्रिसिटी बना लो, नहा लो, खाना बनाने के लिए इस्तेमाल कर लो, कुछ भी कर लो, ठीक है। तो इस तरीके से जो पृथ्वी के अंदर की जो ऊर्जा है उसको हम लोग जियोथर्मल एनर्जी या फिर भूतापीय ऊर्जा बोलते हैं, ठीक है।
जो एनर्जी आप अर्थ में से लेते हो, पृथ्वी के अंदर से लेते हो, उसको क्या बोला जाता है? जियोथर्मल एनर्जी बोलते हो आप लोग, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर मैं आप लोगों से पूछेगा तो please be prepared for this question as well, ठीक है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट की तरफ में आगे बढ़ते हैं आप लोगों के friends. The colour of the star is an indication of its, जो कलर होता है स्टार का वो किस बात के ऊपर में, अ, जो है वो इंगित करता है, कलर, ठीक है, कलर, जो स्टार का कलर होता है वो क्या इंगित कर रहा होता है आपका? आप स्टार्स देखते होंगे ना, जो दूर दराज के जो स्टार होते हैं, ठीक है। तो अगर मान लीजिए हमने दूरबीन से स्टार को देखा, अगर वो स्टार आप लोगों का आपको ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो वो समझ जाना फ्रेंड्स उसका जो तापमान है वो आपका चालीस हज़ार डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा का है। अगर वो आपको व्हाइट कलर का दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो दस हज़ार डिग्री सेल्सियस है उसका दूरबीन से देखने पर, अदरवाइज तो हमें सारे स्टार, अ, सफ़ेद कलर के दिखते हैं। येलोइश कलर का दिखाई दे रहा है आप लोगों को तो समझ जाना छः हज़ार डिग्री सेल्सियस का है इसका तापमान, ठीक है, ऑरेंज कलर का, और फिर यहाँ पर में तो रेड कलर जो है फ्रेंड सबसे कम तापमान वाले तारों का होता है, रेड कलर, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। तो जो तारों का कलर होता है, ठीक है, वो उनके तापमान का इंडिकेटर होता है कि उनका तापमान कितना है, ये याद रखना है आप लोगों ने। महाराष्ट्र किसके लिए प्रसिद्ध है, कौन से वाली चीज़ के लिए प्रसिद्ध है, ये बता देंगे आप लोग। कलमकारी पेंटिंग के लिए, वर्ली पेंटिंग के लिए, पट्टा एम्ब्रॉयडरी के लिए या पटोला के लिए। आप लोग सारे ही बता दो मुझे यहाँ पर, मैं सारे चारों के चारों का ऑप्शन का आप लोग आंसर बता देंगे ताकि आप लोग अच्छे से इसको याद रख सकें। वेरी गुड। देखिए फ्रेंड्स, अगर हम बात करेंगे कलमकारी पेंटिंग की, तो कलमकारी पेंटिंग जो है ना आप लोगों को कहाँ पर में मिलेंगी, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के अंदर में मिलेंगी, ठीक है, तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में। वर्ली पेंटिंग महाराष्ट्र के अंदर में है, ये याद रखना है आप लोगों ने। पट्ट चित्रकला और पटोला आप लोगों से बोला जा रहा है, तो पट्ट चित्रकला जो है ये उड़ीसा की है, उड़ीसा, ठीक है, और पटोला जो है ये गुजरात की है, गुजरात की, गुजरात, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, गुजरात की। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आप लोगों से पूछ सकते हैं, तो प्लीज़ इसको याद रखेंगे। वर्ली चित्रकला, मैं आप लोगों को यहाँ पर मैं, अ, एक मैप भी दे दूंगा आप लोगों को, आप लोग Teaching pariksha ऐप के ऊपर में जाकर जो बिहार वाला कोर्स है ना उसके अंदर में जाकर ये पीपीटी देख सकते हो। आप लोगों के लिए टेस्ट भी बना रहे हैं, आपको पता है आपके लिए कितने एफर्ट्स हो रहा है पीछे से टीम। जब मैं यहाँ पर मैं आराम से आप लोगों को पढ़ाने की कोशिश करूँ और आप लोगों के लिए पूरा एफर्ट्स ले रहा हूँ, अपनी हालत देख के आपको लग रहा होगा, ठीक है, कि शेविंग वेविंग भी नहीं करा पाए क्योंकि टाइम नहीं है बिल्कुल भी और, अ, सेहत भी थोड़ा साथ नहीं दे रही है।
तो आपके लिए कर रहे हैं, प्लस आपके लिए टेस्ट भी है, मतलब आप Teaching pariksha ऐप के ऊपर में जाकर टेस्ट दे सकते हो, जो अभी मैं पढ़ा रहा हूँ उसकी आप लोग, ठीक है। आपको कैसे देना है वो भी मैं बता दूंगा आप लोगों को। तो ये प्लीज़ इसको याद रखिए आप सभी लोग कि आप लोगों का कौन कौन सी चीज़ के लिए क्या क्या चीज़ फेमस है। वर्ली पेंटिंग के लिए महाराष्ट्र, चिकन करी के लिए लखनऊ फेमस है आप लोगों का, पटोला गुजरात के लिए है, पोचमपल्ली, ये सारे के सारे आप लोगों के दिए हुए हैं आपके अलग अलग बुक्स के अंदर में, इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये पूरी की पूरी लिस्ट आप लोगों को मिल जाएंगी। मधुबनी तो बिहार का है ही, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं आप लोगों को। नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, लिजार्ड जो छिपकली होती है वो कहाँ से सांस लेती है? ठीक है, मधुबनी कहाँ से सांस लेती है? तो मधुबनी क्या हो गया, ठीक है, छिपकली कहाँ से सांस लेती है बताइए, छिपकली कहाँ से सांस लेती है? तो छिपकली की अगर हम लोग बात करेंगे ना फ्रेंड्स, तो छिपकली जो है आप लोगों की फेफड़ों की मदद से सांस लेती है, ये याद रखना है, लंग्स की मदद से, ठीक है, लंग्स की मदद से। एक ऐसा है फ्रेंड जो अपनी त्वचा से सांस लेता है और बहुत फेमस है वो, आप बता सकते हो मुझे अपनी त्वचा से सांस लेने वाला आप लोगों का? अर्थवॉर्म, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। किस लोगों ने आंसर किया है यहाँ पर में, जो आपके केचुए होते हैं, अर्थवॉर्म होते हैं ना, वो आपके स्किन से लेते हैं, अर्थवॉर्म, अर्थ वॉर्म। एक और है आप लोगों का जो मॉइस्ट स्किन, जो उनकी जो गीली त्वचा होती है उससे लेते हैं, त्वचा से, वो होते हैं फ्रॉग आप लोगों के, ठीक है, फ्रॉग्स, फ्रॉग्स वो भी आपकी स्किन से ही लेते हैं सांस, मॉइस्ट स्किन से। मॉइस्ट स्किन का मतलब होता है गीली त्वचा से, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, अर्थवॉर्म और फ्रॉग जो है वो स्किन से सांस लेते हैं। लेकिन अगर लिजार्ड की बात करें, छिपकली की बात करें हम लोग, तो ये लंग्स से लेते हैं, ये याद रखना है आप लोगों ने, लंग्स से सांस लेते हैं, लंग्स से छिपकली। तो इंपॉर्टेंट है आप लोगों का, आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नाउ फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। आप लोगों को बताना है कि जैविक ऑक्सीजन मांग बीओडी किसको मापने की एक विधि है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। देखिए जितनी ज़्यादा पानी जो है फ्रेंड्स आप लोगों का साफ रहेगा, ये मान लीजिए पानी है आप लोगों का, ठीक है, और पानी साफ है, तो ज़्यादा पानी साफ होने के कारण क्या होगा, ज़्यादा पानी साफ होने के कारण ज़्यादा यहाँ पर में जो है आप लोगों के जीव जंतु वहाँ पर में रहेंगे, और उन्हीं की जितनी ज़्यादा जीव जंतु रहेंगे उतनी ज़्यादा उनके लिए क्या रहेगा फ्रेंड्स, ऑक्सीजन की डिमांड रहेगी, ऑक्सीजन उनको ज़्यादा चाहिए होगा। तो ऑब्वियस सी बात है ये वाटर क्वालिटी को दर्शाता है। जितना ज़्यादा ऑक्सीजन की डिमांड है, जैविक ऑक्सीजन डिमांड है वहाँ पर में, मतलब अच्छा पानी है, साफ पानी है, और साफ पानी होने के कारण वहाँ पर में जीव जंतु ज़्यादा है, और जीव जंतु ज़्यादा होने के कारण उनको ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन सप्लाई करो, ठीक है। तो याद रखना आंसर होगा आप लोगों को option number D, water quality को दर्शाता है। जितना ज़्यादा अच्छा पानी, जितना ज़्यादा साफ पानी, उतना ज़्यादा जो है आप लोगों की फ्रेंड्स, ठीक है, ऑक्सीजन की डिमांड रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। Deficiency of blank leads to kwashiorkor, बताइए किसकी कमी क्वाशियोरकोर को आपका जो है वो बुलाती है। क्वाशियोरकोर के अंदर में आप लोग देखोगे फ्रेंड्स कि बच्चों के पेट जो है इस तरीके से फूल जाते हैं, ठीक है, पेट फूल जाते हैं बच्चों के। तो यहाँ पर मैं आप लोगों का जो है फ्रेंड्स ये आपकी आयोडीन, आयरन, कैल्शियम, प्रोटीन, किसकी कमी के कारण जो है यहाँ पर में क्वाशियोरकोर आप लोगों का होता है? क्वाशियोरकोर तो प्रोटीन की कमी के कारण होता है। मेरे को एक बात बताओ, बिहार की फिश कौन सी है? बिहार की स्टेट फिश, स्टेट फिश कौन सी है बता सकता है कोई मेरे को? बिहार की स्टेट फिश कौन सी है? अभी आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया था स्टार्टिंग में, तो जिन बच्चों ने स्टार्टिंग से नहीं देखा लेक्चर प्लीज वो भी एक बार देख लेना। मंगूर है आप लोगों की स्टेट फिश, ठीक है। मंगूर, मंगूर के अंदर में जो है ना प्रोटीन बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो जो भी लोग खाते हैं अगर मछली उछली तो मंगूर खा लो, बेसिकली कोई दिक्कत नहीं है। उसमें मेडिसिन, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी है बहुत सारी। मैं तो नहीं खाता मछली, लेकिन अगर कोई आप लोगों में से खाता हो तो खा सकते हो, ठीक है। मंगूर में प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है, ये याद रखना। तो कभी अगर मान लो एग्जामिनर पूछ ले कि राज्य की स्टेट फिश कौन सी है, तो मंगूर है। मंगूर में क्या पाया जाता है सबसे ज़्यादा, तो सबसे ज़्यादा उसके अंदर में जो है प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है, ये याद रख लेना आप लोग। नाउ फ्रेंड्स, और भी थोड़ा सा मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ थोड़ा सा कि अगर मान लो आपके बॉडी के अंदर में आयोडीन की कमी हो जाए, ठीक है, आयोडीन की कमी अगर हो जाए तो आपको घेंगा हो जाता है, घेंगा गोइटर, ये यहाँ पर मैं गले में जो है ना आप लोगों की, ठीक है, ये जो ग्लैंड्स है आप लोगों की, ये क्या होती है फ्रेंड्स, फूल जाती है इसको, ये ऐसे बड़ा हो जाता है गला, घेंगा बोलते हैं उसको, आयोडीन की कमी के कारण। आयरन की कमी के कारण होता है एनीमिया, एनीमिया, ठीक है, रक्तक्षीणता, अगर रक्त आपके बॉडी के अंदर में कम है तो रक्तक्षीणता या जो आयरन है आप लोगों का अगर बॉडी में कम हो जाए तो एनीमिया होता है, स्पेशली गर्ल्स के अंदर में ये बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। इसको दूर करने के लिए एक गोली देता है डॉक्टर, बता सकते हो आप लोग कौन सी वाली गोली देता है? अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को बताया है मैंने कि अगर आपको स्पेशली गर्ल्स को वो गोलियां दी जाती है, ठीक है, डॉक्टर्स के द्वारा, तो बताइए वो गोली का नाम क्या है आप लोगों की, कौन सी है वो गोली? वेरी गुड फ्रेंड्स, ठीक है, बी नाइन की जो गोली है आप लोगों की, जिसको आप लोग फॉलिक एसिड बोलते हो, फॉलिक एसिड की मेडिसिन, ये बताया है आप लोगों को अभी, ठीक है, फॉलिक एसिड, तो प्लीज़ इसको याद रखना आप लोग, एग्जाम के अंदर मैं आप लोगों से पूछ सकते हैं आप लोगों से, ओके। तो आप लोगों का एनीमिया को दूर करने के लिए आप लोग फॉलिक एसिड का इस्तेमाल, फॉलिक एसिड या बी नाइन की जो गोलियां है उसका इस्तेमाल करते हो आप लोग, ओके। पोटेशियम की कमी हो जाए आप लोगों को तो हाइपोकैलेमिया हो सकता है आप लोगों को, सोडियम की कमी हो जाए तो हाइपोनाइट्रिया हो सकता है। कैल्शियम की कमी बहुत इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन, कैल्शियम की अगर कमी हो गई हमारी बॉडी के अंदर में तो हमको रिकेट्स होता है, रिकेट्स या फिर आप लोगों को ऑस्टियोमेलेशिया बोलते हैं उसको, ऑस्टियोमेलेशिया, हड्डियां जो है टूटने लगती है, हड्डियां कमजोर हो जाती है, तो कैल्शियम की कमी के कारण रिकेट्स या ऑस्टोमेलेशिया हो सकता है आप लोगों को, ठीक है, कैल्शियम की कमी के कारण। उसके बाद में फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं आप लोगों से इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन, इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए आप लोग। सत्रिया भारत के किस राज्य का एक पारंपरिक हिंदू जो है शास्त्रीय नृत्य है? मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन और पूछना चाहूंगा, अगर आप लोग एक्स्ट्रापोलेट करना चाहो इसको, कि सत्रिया डांस की स्थापना किसने की थी, ठीक है, ये कौन से राज्य में होता है? तो सत्रिया डांस जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना, ये आसाम के अंदर में होता है, आसाम के अंदर में ये भारत का एक क्लासिकल डांस है भारत का, ये याद रखेंगे आप लोग, सत्रिया आसाम के अंदर में है, इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको याद रखना आप लोग, ठीक है। इसको शंकर देव नाम के एक संत हुए हैं, शंकर देव, शंकर देव, ठीक है, शंकर देव करके एक व्यक्ति हुए, आसाम के संत थे ये। तो शंकर देव कहाँ के संत थे? आसाम के। ओके, विष्णु परंपरा को मानने वाले संत थे ये शंकर देव। उन्होंने इसको स्टार्ट किया था सत्रिया डांस को आसाम के अंदर में। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से बन सकता है, ठीक है। बाकी आप लोगों को ये लिस्ट चाहिए भरतनाट्यम, आप लोग लिखते जाओ मेरे साथ साथ में एक बार, सभी लोग कमेंट में लिखते जाओ ताकि आप लोगों को याद हो जाए। भरतनाट्यम कहाँ का है, लिखो एक बार जल्दी से ताकि आपको याद हो जाए। भरतनाट्यम देखो, प्रैक्टिस करने में कुछ नहीं जाता, रिवीजन करने में आप लोगों को याद होती है सारी चीजें। तमिलनाडु के अंदर में है भरतनाट्यम, तमिलनाडु में। कथक जो है फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश, उत्तर भारत के अंदर में, ठीक है। कुचिपुड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है, कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी तो कुचिपुड़ी को कैसे याद रखोगे? कुचिपुड़ी, कच्ची पूड़ी, पूड़ी खा रहे थे लेकिन वो कच्ची रहेगी, तो आंध्र प्रदेश आधी पकी, तो कुचिपुड़ी, पूड़ी जो है कच्ची रह गई, आंध्र प्रदेश से आधी पकी, ऐसा कर लिया मैंने उसको। तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, ये याद रखना आप लोग, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, ठीक है। उसके बाद में कथकली और आप लोगों का मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम। तो कथकली, कथकली आपको क्या लग रहा है, लड़की जैसा लग रहा है ना कथकली, ठीक है। कली, एक कली कल ख्वाब में आई और गले का हार हुई, तो कथकली लड़की लग रही है। और मोहिनी अट्टम, मोहिनी, मोहिनी खवा के, ठीक है, तो मोहिनी, तो मोहिनी अट्टम, मोहिनी, ये दोनों लड़कियां हैं। और आपको पता है फ्रेंड्स कि लड़कियों का रेशियो केरल में सबसे ज्यादा है, ठीक है, लड़कियों का रेशियो केरल में ज्यादा है, तो केरल आप लोगों का आंसर हो जाएगा यहाँ पर में, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इसको याद रख सकते थे केरल के अंदर में। एक बार लाइक भी कर देंगे यार, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो जल्दी जल्दी से, ताकि ऐसे ही फ्रेंड्स आप लोगों को और भी बहुत सारी चीज़ें जो है आप लोगों को करवाई जा सके, ठीक है। उसके बाद में मणिपुरी और ओडिसी तो आप लोग आराम से कर लोगे। तो आसाम का हो जाएगा इसका answer Sattriya dance. Next question की तरफ में आगे बढ़ते हैं, which vitamin is found in carrot, ठीक है, कैरेट के अंदर में कौन सा वाला विटामिन पाया जाता है गाजर के अंदर में, ये बताएंगे आप सभी लोग जल्दी जल्दी से, गाजर के अंदर में कौन सा विटामिन पाया जाता है। तो देखिए अगर मैं गाजर की बात करूं फ्रेंड्स आप लोगों से, तो गाजर के अंदर में आप लोगों को विटामिन ए मिलेगा। तो अगर आप लोग गाजर अच्छा ज़्यादा खाओगे ना तो आपकी आंखों की रोशनी बढ़ जाएगी, मतलब मेरे को भी गाजर खाना चाहिए अच्छा खासा, ठीक है, आंखों की रोशनी और ज़्यादा बढ़ जाएंगी। तो गाजर में जो है आप लोगों को फ्रेंड्स कैरेट के अंदर में आपको याद रखना विटामिन ए मिलता है, और इसको आप लोग रेटिनॉल भी बोलते हो, विटामिन ए को रेटिनॉल भी बोला जाता है, रेटिनॉल, ये भी याद रखना है, रेटिनॉल बोलते हो। अगर विटामिन ए की कमी हो गई तो आँखों जो रतौंधी हो जाती है, वैसे रतौंधी मेरे को नहीं है, <laughs> ठीक है, लेकिन किसी को भी हो सकती है अगर विटामिन ए की कमी है तो उसमें, ये याद रखना है आप लोगों ने। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर में स्थित है? जनरल नॉलेज के अंदर में पूछा जा सकता है आप लोगों से, बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ पर में है? बीसीसीआई का मुख्यालय, देखिए फ्रेंड्स भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड का मुख्यालय, ठीक है, कहाँ पर में, और आईसीसी, ठीक है, आई थिंक आप थोड़े दिन पहले आपको रितिका मैम ने भी करवाया था आईसीसी का मुख्यालय आप लोगों को, ठीक है। तो बीसीसीआई की बात करूं मैं आप लोगों से तो ये मुंबई के अंदर में है बीसीसीआई का। कई सारे लोग दिल्ली लगा कर आते हैं, अभी भी कुछ लोग दिल्ली लगा रहे हैं, ओके, तो दिल्ली में नहीं है, मुंबई के अंदर में, ये याद रखना है आप लोगों ने। और आईसीसी की बात करूं फ्रेंड्स तो दुबई के अंदर में है, ये भी याद रखना आप लोगों ने, दुबई के अंदर में आईसीसी का हेडक्वार्टर है, तो दोनों ही याद रख सकते हो आप लोग। बीसीसीआई क्या है? भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड आप लोगों का, ये भारत के अंदर में क्रिकेट को कंट्रोल करने वाली बॉडी है, ठीक है।
और आईसीसी जो है वो पूरे दुनिया के अंदर में करती है। एक करंट अफेयर का क्वेश्चन बताना चाहूंगा, इसके अध्यक्ष कौन बने हैं बीसीसीआई के? अभी थोड़े दिन पहले बने हैं, ठीक है। इसके अध्यक्ष कौन बने बीसीसीआई के? ये क्वेश्चन आप लोगों का करंट अफेयर, कितने लोग चाहते हैं बिहार का करंट अफेयर करा दूं मैं? एक बार मेरे को हाथ ऊपर करके बता देंगे। जनवरी से लेकर पूरा आज जब तक भी मैं पढ़ाऊंगा उस दिन तक का पूरा करंट अफेयर एक लंबी क्लास लूंगा, लेकिन मेरे को कमेंट करके बताओ कि सारे लोग लाइव आओगे, सारे के सारे लोग लाइव आओगे, मुझे मुझे प्रॉमिस करो तो मैं आप लोगों के लिए करवा दूंगा पूरा का पूरा करंट अफेयर। रॉजर बिन्नी, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, ठीक है। रॉजर बिन्नी ये जो है वो बीसीसीआई के अध्यक्ष बने हैं, रॉजर बिन्नी, ये याद रख लेना आप लोग, ठीक है। नाउ तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि अलग अलग जो संस्थाएं हैं उनके हेडक्वार्टर की पूरी की पूरी लिस्ट आप लोगों के लिए बनाई है, ओके। तो बीसीसीआई का हेडक्वार्टर आप लोगों को मुंबई के अंदर में मिलेगा। एक इंपॉर्टेंट है आप लोगों का फ्रेंड्स, ठीक है, फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पर में? फीफा, फीफा क्या होता है आप लोगों का, आपको पता है ना? फीफा मतलब आ, ये आप लोगों की वो बॉडी है जो फुटबॉल को चलाती है। तो ज्यूरिक स्विट्जरलैंड के अंदर में इसका हेडक्वार्टर, ये याद रखना है आप लोगों ने, ज्यूरिक स्विट्जरलैंड के अंदर में, ओके। इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों से एक क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों का कि भाई ओलंपिक का हेडक्वार्टर कहाँ पर में है? ओलंपिक का, तो ओलंपिक का जो है फ्रेंड्स वो लॉसाने स्विट्जरलैंड में है। लॉसाने नाम की जो जगह है ना ये वाली, ठीक है, वहां पर में है ओलंपिक का हेडक्वार्टर, तो ये भी थोड़ा सा याद रख लेना आप लोग। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन एनडीएमए की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट बताता हूं आप लोगों को फ्रेंड्स, एनडीएमए राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन, ध्यान से समझना आप लोग। अगर हम लोग बात करें ना ये आपदा प्रबंधन क्या होता है, बाढ़ आ जाए, बिहार में बाढ़ आती है, कौन सी नदी सबसे ज्यादा बाढ़ लेकर आती है बिहार के अंदर में, जल्दी से कमेंट करके बताओ आप लोग, बिहार में सबसे ज्यादा बाढ़ कौन सी नदी लेकर आती है, ठीक है। तो ऐसे जो है फ्रेंड्स बाढ़ आ जाए, भूकंप आ जाए या कोई भी आपदा आ जाए, तो ये नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट एक कानून बनाया गया था आप लोगों का 2005 में, ठीक है, 2005 में एक कानून बनाया गया था। इस कानून के तहत एक अथॉरिटी, एक प्राधिकरण बनाया गया है जिसको राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन का प्राधिकरण बोलते हैं। इसकी अध्यक्षता भारत के राष्ट्रीय जो है ना उसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री खुद करते हैं, प्रधानमंत्री। लेकिन अगर स्टेट की बात आ जाए आप लोगों से, स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, राज्य आपदा प्रबंधन, ठीक है, प्राधिकरण, इसकी अध्यक्षता कौन करता होगा आप लोग बताओ। अगर बिहार में बाढ़ आती है तो बिहार के में कौन इसकी अध्यक्षता करेगा, तो वो मुख्यमंत्री करेंगे, ठीक है। तो स्टेट वाली जब बात आती है आप लोगों की तो प्लीज इसको याद रखना आप लोग, स्टेट वाले के अंदर में जो है वो आपके चीफ मिनिस्टर जो होते हैं वो करते हैं इसकी अध्यक्षता। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर में पूछता है, प्लीज इसको याद रखिए आप सभी लोग, ठीक है। मैं अपने तरफ से पूरा हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, मैं आप लोगों से भी चाहूंगा कि आप दे, ठीक है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन जो कानून है वो कौन से साल आया था वो भी आप लोग लिख दो जल्दी से, कौन से साल आया था। कोसी जो है फ्रेंड्स बिहार के अंदर में सबसे ज्यादा बाढ़ लेकर आती है, ये याद रखेंगे आप लोग। भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है आप लोगों का, ठीक है। आंसर आप लोगों को दिख रहा है, जस्ट अ सेकंड में आंसर आप लोगों का आ, हटा देता हूँ।
वैसे आप लोग आंसर कर सकते हो तब तक जी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये यूपीपीसीएस के अंदर में आया था आप लोगों का क्वेश्चन, और भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। इसका मतलब ये है फ्रेंड्स, आप लोगों का सिंपल सी बात है कि जो भारत है उसका कहाँ तक का एरिया भारत का है, ठीक है, समुद्र के किनारे से लेकर कहाँ तक का एरिया भारत का माना जाएगा, ठीक है, कहाँ तक का एरिया भारत का माना जाएगा, तो ये माना जाएगा बारह नॉटिकल माइल्स। प्लीज इसको याद रखना आप लोग, ठीक है, बारह नॉटिकल माइल्स तक का जो एरिया होता है ना आप लोगों का, वो भारत मतलब किसी भी देश का, भारत का ही क्यों, किसी भी देश की बात कर लीजिए आप लोग, जो बारह नॉटिकल माइल्स का होता है उसको माना जाता है। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से और पूछना चाहूंगा, एक नॉटिकल माइल्स मतलब कितना होता है, बता सकते हो आप लोग? वन नॉटिकल माइल्स मतलब कितना, ठीक है, एक नॉटिकल माइल की वैल्यू कितने मीटर होती है, मीटर में बताना है आप सभी लोगों ने, देखते कितने लोग आंसर कर पाते हैं। एक नॉटिकल माइल की वैल्यू हजार नहीं होती है, ठीक है, आंसर करेंगे आप सभी लोग जल्दी जल्दी से। ओके, तो देखिए जो टेरिटोरियल वाटर होता है ना वो बारह नॉटिकल माइल तक होता है, ये याद रखना। The famous Wular lake and Dal lakes are state, कौन से राज्य के अंदर में, ये बताइए आप लोग, वुलर लेक और ये, जी हाँ वन पॉइंट एट टू यहाँ पर मैं आंसर कर रहे हैं लोग, ठीक है, मतलब एक, एक हज़ार आठ सौ बीस आप लोगों का जो है लगभग वो एक, एक नॉटिकल माइल होता है आप लोगों का। तो जम्मू कश्मीर के अंदर में है, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, वुलर लेक और डल झील। देखिए यहाँ पर मैं वुलर झील जो है आप लोगों को फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर में मिलेंगी, और आप लोगों को बताना चाहूँगा मैं कि वुलर झील जो है ये हमारे भारत की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर झील है, fresh water lake, fresh water lake है, ये भारत की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है, सबसे बड़ी। फिर डल झील है आप लोगों की, नागिन झील आपको जम्मू कश्मीर में मिलेंगी। लोकटक झील बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको याद रखेंगे आप सभी लोग। लोकटक झील कहाँ पर में है? मणिपुर के अंदर में है। ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया की सबसे बड़ी जो है आप लोगों की फ्रेश वाटर झील है, उत्तर पूर्वी भारत की, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्ट उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील। इसके ऊपर में एक, इसके ऊपर में लोकटक झील के ऊपर में ना एक नेशनल पार्क है, उसका नाम बता सकते हो क्या आप लोग? उस नेशनल पार्क का नाम जो लोकटक झील के ऊपर में, कोई भी एक जन नाम बता दो। तैरता हुआ उसके ऊपर में एक नेशनल पार्क है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क, काइबुल लामजाओ नाम है उसका, ये याद रखना है आप लोगों ने, काइबुल लामजाओ, काइबुल Lamjao, Lamjao national park, Keibul Lamjao national park Loktak झील के ऊपर में तैरता हुआ नेशनल पार्क है, पूरे दुनिया में अकेला है, मणिपुर के अंदर में मिलेगा, प्लीज इसको याद रख लेना आप लोग। तो लोकटक झील का है मणिपुर के अंदर में, एक नंबर बन गया आप लोगों का, ठीक है। लोकटक झील के ऊपर में कौन सा वाला नेशनल पार्क है? का, काइबुल लामजाओ नेशनल पार्क, दूसरा नंबर बन गया आपका। तीसरा मार्क्स आपको मिल सकता है कि काइबुल लामजाओ कौन से वाले राज्य में है, तो कौन से राज्य में है काइबुल लामजाओ नेशनल पार्क? मणिपुर के अंदर में। ऐसे भी आप लोग याद रख सकते थे इस चीज़ को, ठीक है। चलिए बाकी देखिए फ्रेंड्स, ये पूरी की पूरी एक लिस्ट है आप लोगों की अलग अलग राज्य की, जैसे कोलेरू लेक कहाँ पर में, पुलिकट झील कहाँ है। अगर ये आप लोगों को चाहिए तो Teaching pariksha पे मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा इस झील, इस पूरी की पूरी चीज़ को, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स आप लोगों को बताना है कि पोलियो जो है वो किस चीज़ से होता है, पोलियो किस चीज़ से होता है ये बता देंगे आप लोग, पोलियो किस चीज़ से आप लोगों का होता है। बहुत बढ़िया, देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों के आंसर्स आ रहे हैं फ्रेंड्स। तो पोलियो का वायरस, वायरस आप लोगों ने सुना होगा फ्रेंड्स, है ना, विषाणु के कारण होता है, वायरस के कारण होता है। तो पोलियो जो है आप लोगों का बेसिकली वायरस के कारण होता है, पोलियो वायरस के कारण। और आप लोगों ने जो है पोलियो की दो बूंद कभी ना कभी बचपन में ली होंगी। और ये जो पोलियो वायरस है आप लोगों का फ्रेंड्स, ये क्या करता है बेसिकली जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड है, जो ब्रेन है आप लोगों का, उसको नुकसान पहुंचाता है, जिसके कारण आप जो है वो थोड़ा सा बॉडी के अंदर में विकृति आ जाती है, ठीक है, बॉडी के अंदर में जी। नाउ फ्रेंड्स इसको इंपॉर्टेंट मार्क करो आप सभी लोग, ठीक है, important. What are the major biodiversity hotspots of India? Bharat के प्रमुख जैव विविधता वाले स्थल कौन से हैं? भारत के प्रमुख जैव विविधता वाले स्थल स्थल जैव विविधता, देखो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट का मतलब होता है फ्रेंड्स ऐसे जगह जहां पर में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी पाई जाती हो, अलग अलग प्रकार के पेड़ पौधे जीव जंतु पाए जाते हैं, उसको बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट कहा जाता है। तो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भारत के प्रमुख जैव विविधता वाले स्थल कौन से आपके? तो पश्चिमी घाट, उत्तर पूर्वी भारत, सुडेन सुंडालैंड, ठीक है। तो जी हाँ, तीनों के तीनों है। वैसे एक और है, भारत के अंदर में चार है, उनमें से एक आपका और है यहाँ पर में जो छूटा है, बता सकते हो कौन सा वाला छूटा है? चार है क्योंकि भारत के अंदर में चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है जहां पर मैं बहुत ज़्यादा, ठीक है, बायोडाइवर्सिटी आप लोगों की पाई जाती है, बायोडाइवर्सिटी। तो बायोडाइवर्सिटी जो है पश्चिमी घाट में पाई जाती है आप लोगों की भारत के अंदर में, ठीक है। यहाँ पर में है पश्चिमी घाट यहाँ, ठीक है। उत्तर पूर्वी भारत मतलब यहाँ पर में पाई जाती है। ये सुडुंटा लैंड मतलब ये अंडमान निकोबार जो है ना हमारा, वहाँ पर में पाई जाती है, सुंडा लैंड्स उसको बोला जाता है। और एक है हमारा हिमालय, तो हिमालयन क्षेत्र, पूर्वी हिमालय या हिमालय जिसको बोलते हैं ना, वो है आप लोगों का। तो प्लीज़ याद रखना आप लोग, भारत के अंदर में जो है वर्तमान में चार है, पश्चिमी घाट, हिमालय वाला क्षेत्र, इंडो वर्मन सीमा, इंडो वर्मन सीमा, सीमा इंडो वर्मन सीमा जो है ना, इसी को आप लोग नॉर्थ ईस्ट इंडिया भी बोलते हो, इंडो वर्मन सीमा, और सुंडा लैंड्स, सुंडा लैंड्स ये है, सुंडा लैंड्स आप लोगों का अंडमान निकोबार। तो सुंडा लैंड्स में क्या आता है, अंडमान निकोबार आता है, ये याद रखना है आप लोगों ने। एक बार लाइक एंड शेयर कर दो यार सभी लोग जल्दी जल्दी से, जितने भी लोग देख रहे हैं यहाँ पर मैं, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर देंगे जल्दी जल्दी से, ताकि ऐसे ही आप लोगों के लिए और ज़्यादा एनर्जी से पढ़ा सकूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए, इतना याद कैसे रखेंगे सर? तो आयशा जी इतने सारे फिर पैसे का, इतने सारे पैसे कहाँ जमा करके रखोगे फिर आप, ठीक है, इतने सारे पैसे कैसे रखोगे? क्योंकि देखिए जो मतलब अगर करना है, ठीक है, मेहनत बाकी लोगों से आगे निकलना है तो मेहनत भी फिर उतनी करनी पड़ेगी। मैं कर रहा हूँ ना आप लोगों के लिए मेहनत, ठीक है, आप देख रहे हो यहाँ पर मैं आरती जी और काफ़ी सारे लोग काफ़ी देर से बोल भी रहे हैं पानी पी लीजिए सर, पानी पी लीजिए, बट मैं ये सोच रहा हूँ कि अगर मान लीजिए आप लोगों का फ्लो टूटा तो मेरे बच्चों का नुकसान ना हो जाए, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए सोच रहा हूँ, आप लोगों के लिए इतना कर रहा हूँ यहाँ पर मैं, और आप लोग अपने लिए सिर्फ पढ़ भी नहीं सकते आप लोग अपने लिए, ठीक है, आप लोग अपने खुद के लिए नहीं पढ़ सकते आप लोग, ठीक है। काफ़ी सारे लोग हैं जो मोटिवेशन भी करते, मोटिवेशन दे रहे हैं, पूरी टीम को मोटिवेशन दे रहे हैं कि सर जी हाँ बिल्कुल हम आपके साथ में, लाइक शेयर भी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग कर रहे हैं, कमेंट्स भी कर रहे हैं। तो ये लोग हैं जिनकी वजह से मोटिवेशन मिल रहा है और ज़्यादा कर रहे हैं। तो पढ़ते जाओ यार, आप लोग पढ़ो, आप लोगों के लिए देखो ये तीन महीने का समय निकल गया, उसके बाद में क्या करोगे आप तीन महीने के बाद में, ठीक है, तीन महीने के बाद में तंबूरा बजाते रह जाओगे बस कि काश उस समय पढ़ लिया होता, ठीक है। मानव रक्त का सामान्य पीएच कितना होता है? मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देता हूँ फ्रेंड कि Teaching pariksha जो है ना, Teaching pariksha आप लोग टेलीग्राम के ऊपर में भी जुड़ सकते हो, Teaching pariksha ऑफिशियल, Teaching pariksha, ठीक है, Teaching pariksha ऑफिशियल करके आप सर्च कर लेना टेलीग्राम के ऊपर में, वहां पर में भी आप लोगों को बहुत सारा स्टफ मिल जाएगा। तो Teaching pariksha ऑफिशियल भी आप लोग सर्च कर सकते हो। जो मानव का जो रक्त होता है फ्रेंड्स, आप लोगों को बताना है कि उसका पीएच लगभग कितना होगा, ठीक है, जनरली। तो फ्रेंड्स जनरली जो मानव जो रक्त है ना आप लोगों का, ये याद रखना है कि 7.35 होता है आप लोगों का, ठीक है। तो 7.35 जो है आप लोगों का होता है, 7.35 यहाँ पर मैं आप देख सकते हो कि 7.35 होता है। और इसका जो लेवल अगर मान लीजिए आप लोगों का 7.35 से लेकर 7.45 तक हो गया, ठीक है, तो चलता है, ये नॉर्मल है। तो इसको मिड में हम लोग जो है ना, इन दोनों का मिड क्या होगा दोनों का, तो 7.4 कई बार लिख देते हैं हम लोग, ओके। बट यहाँ जो ऑप्शंस दिए हैं आप लोगों को उसके अनुसार आप लोगों का क्या होगा, 7.35 होगा यहाँ पर में। ये 7.45 तक आप लोगों का एक्सेप्टेबल है, पीएच वैल्यू अल्कलाइन होता है। लेकिन मान लीजिए कि अगर ये 7.35 से ज़्यादा हो जाए तो आप लोगों को एसिडोसिस हो जाए, होने लगेगा। एसिडोसिस मतलब आपका रक्त जो है वो एसिडिक हो गया है, आपका बॉडी जलने लगेंगी, आपकी जलने लगा मतलब ऐसा आग पकड़ ली और एकदम आप जो है मैं आग में जल गया हूँ पानी लाओ, ऐसा वाला नहीं। आपको गर्माहट महसूस होंगी, आपको थोड़ा सा जलन महसूस होंगी आपके स्क्रीन के स्किन के ऊपर में, थोड़ा सा तीखापन महसूस होगा आपको स्क्रीन स्किन के ऊपर में, ये सारी चीज़ें आप लोगों को होने लगेंगी, ठीक है। तो ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स कि मनुष्य के बॉडी में पाँच से छः लीटर का रक्त होता है, ठीक है। और ये जो रक्त है आप लोगों का, ये बॉडी को बचाता तो है ही है, ठीक है, फॉरेन इन्वेजन से, तापमान को नियंत्रित करता है, प्लस खाने को अलग एक जगह से दूसरी जगह, ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में भी मदद करता है। तो नॉर्मल वाला लिख दो आप लोग, ब्लड कितना कहाँ से कहाँ तक का है आप लोगों का, ये लिख देंगे सभी लोग जल्दी जल्दी से, एक बार लिख दो सभी लोग, जल्दी जल्दी से लिख देंगे सभी लोग। The liquid part of human blood called blank is made up of water, salt and protein. देखिए मानव रक्त जो होता है ना आप लोगों का, आपके बॉडी में खून है, ठीक है, आपके बॉडी में खून है, तो ये जो खून है जो पानी से, लवण से और प्रोटीन से बना हुआ होता है, उसको क्या बोलते हो आप लोग? आपके बॉडी के अंदर में जो पानी और ये सारी चीज़ों से जो बना हुई चीज़ें हैं आप लोगों की, उसको क्या कहा जाता है? वेरी गुड फ्रेंड्स, ठीक है, उसको प्लाज्मा कहा जाता है, ये याद रखना है आप लोगों ने, प्लाज्मा, ठीक है, प्लाज्मा बोलते हो आप लोग। जो हमारे ब्लड का वह पार्ट नहीं, आरबीसी वगैरह नहीं बोलते, आरबीसी भी ब्लड का ही पार्ट है आप लोगों का, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोग देखिए ब्लड जो है आप लोगों का क्या होता है, ये वाटर और जो बाकी की चीज़ें हैं आप लोगों की, वो आप लोगों पानी और पानी, लवण, ठीक है, सॉल्ट, ये सारी जो चीज़ें हैं ये प्लाज्मा बनाती है ब्लड का पार्ट। फिर आरबीसी आपका प्लेटलेट्स है, ठीक है, वाइट ब्लड सेल्स है, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी जिसको आप लोग बोलते हो वो होता है आप लोगों का। लेकिन जो मैक्सिमम पार्ट है आपके बॉडी के अंदर, आपके बॉडी के रक्त में, वो प्लाज्मा है आप लोगों का। तो प्लीज़ इसको याद रखना आप लोग, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं, ठीक है। तो जो आपकी बॉडी है, ठीक है, उसका जो रक्त है ना आप लोगों का, आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स कि करीब 55% जो है आप लोगों का प्लाज्मा होता है आपके रक्त के अंदर में, फिर बाकी 45% के अंदर में ये तीनों चीज़ें आप लोगों की आती है। तो सबसे ज़्यादा आप लोगों का प्लाज्मा होता है बॉडी के रक्त के अंदर में। इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे सभी लोग जल्दी जल्दी से।
बहुत बढ़िया, आप लोगों के देखिए फ्रेंड्स आंसर आने लग गए हैं यहाँ पर में। पेट्रोलियम के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पर में तो स्मेली थिक डार्क कलर का होता है, स्मेली होता है, थिन होता है, पेल लिक्विड होता है, प्लीजेंट स्मेल होती है, थिन होता है, ब्लू कलर का होता है। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये जो है ना फ्रेंड्स आप लोगों का डार्क कलर का होता है, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। Dense dark fluid without smell, without smell तो नहीं होता, उसके अंदर में स्मेल आती है तो विदाउट स्मेल नहीं बोल सकते, उसमें स्मेल आती है आप लोगों की, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। अच्छी गंध भी नहीं आती है इसके अंदर में से। अब कुछ लोग होते हैं आप लोगों में से जो यहाँ पर में टंकी में से अपने पेट्रोल डालते समय टंकी में नाक डाल के यहाँ पर में सूंघते कि पेट्रोल, हाँ पेट्रोल की बढ़िया सूंघ, पेट्रोल की बात नहीं हो रही यहाँ पर में, पेट्रोलियम की बात हो रही है जो पेट्रोल अलग करने के पहले की है वो, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स, ये स्मेली होता है, थिक होता है और डार्क कलर का होता है पेट्रोल जो है आप लोगों का पेट्रोल, है ना, ये याद रखना है आप लोगों ने। तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा डार्क, थिक और ऑयली लिक्विड होता है, अनप्लीजेंट ओडर होती है उसकी, मतलब खराब सी स्मेल होती है। पेट्रोल की स्मेल आप लोगों को हो सकता है अच्छी लगे, ठीक है, पेट्रोल की होता है आप लोगों को कि आ, अच्छी लगे स्मेल, लेकिन जो पेट्रोलियम होता है मतलब पेट्रोल को अलग करने से पहले वाला जो समय होता है वो बिल्कुल अच्छी नहीं होती। नाउ फ्रेंड्स आपको बताना है कि बाम्बू जो है वो क्या है, bamboo is a type of, bamboo क्या है आप लोगों का? तो बाम्बू जो है फ्रेंड्स, या ये क्या कोई जड़ी बूटी है, ये वृक्ष है, श्रब है, झाड़ी है या घास है? हमारे भारत के अंदर में जो है ना फ्रेंड्स, हमारे भारत के अंदर में जो संस्था है जो इस चीज़ को पूरा का पूरा मेंटेन करती है पूरे रिकॉर्ड को, उनके अनुसार जो जो बम्बू है आप लोगों का, ठीक है, ठीक है, जो बम्बू है आप लोगों का उसको किस कैटेगरी के अंदर में रखा गया है पता है आप लोगों को? घास की कैटेगरी में रखा गया है। कोई सोच भी सकता है कि बम्बू जो है वो घास है आपका। Teaching pariksha के ऊपर में मैंने बम्बू और बाम्बू का पेड़ और इसकी एक कहानी आप लोगों को सुनाई थी, कितने लोगों ने देखी है? किसी ने नहीं देखी है तो Teaching pariksha का जो चैनल है ना आपका, इसी पे इसमें जाना, क्लिक करना अंदर में और जाके वो स्टोरी सुनना, या फिर story by Danish sir teaching pariksha या स्टोरी ऑन Teaching pariksha ऐसे सर्च करना आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग वो भी देख सकते हो, बहुत ही प्यारी सी एक स्टोरी थी जो मैंने आप लोगों को सुनाई थी उसके ऊपर में, ओके। तो ये याद रखेंगे आप लोग फ्रेंड्स की जो बम्बू है आप लोगों का वो क्या है, बाम्बू जो है एक प्रकार का घास है, ओके, घास की कैटेगरी के अंदर में इसको रखा गया है, ओके। और ये भारत के, भारत सरकार के द्वारा निर्धारित है वो, तो इसमें आपको वो नहीं करने की जरूरत है। आपको बताना what is considered as normal systolic diastolic blood pressure of a human. Normal blood pressure किसको माना जाएगा इनमें से?
देखो सिस्टोलिक और डायस्टोलिक इसका मतलब क्या होता है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। आप लोगों का सिस्टोलिक का मतलब होता है जब आपका ब्लड, आपका दिल कंप्रेस होता है, ऐसा दिल धक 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 ऐसा करता है ना, तो ये जो धक अंदर वाला धक जो किया है उसने, उसको सिस्टोलिक बोलते हो आप लोग, और जो बाहर फैला है उसको डायलोटिक, डायो, आप लोग जो है ना यहाँ पर मैं इसको डायस्टोलिक बोलते हो उसको, ठीक है। तो सिस्टोलिक और डायस्टोलिक जो आप लोगों का ब्लड प्रेशर है वो ऐसे गिनते हैं, पहले सिस्टोलिक लिखा जाता है फिर डायस्टोलिक लिखा जाता है। तो इन ऑप्शंस में से क्या होगा आप लोगों का? देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूँ ना आप लोगों से सिस्टोलिक की, ठीक है, मैं पहले आप लोगों को समझा देता हूँ, उसके बाद में आप करना है यहाँ पर। मैं देखो सिस्टोलिक की अगर मैं बात करूँ, मतलब कि जब आपका ब्लड जो है ये ऐसे हो जाता है इस तरीके से सिस्टोलिक, तो ये सिस्टोलिक जो ब्लड प्रेशर है आप लोगों का ये 90 से 120 के बीच में रह सकता है, 90 mg से लेकर 120 mg तक रह सकता है आप लोगों का यहाँ पर में, ये याद रखना है आप लोगों ने, Hg तक रह सकता है, Hg मतलब कि वो जो मर्क्यूरी है ना उसकी, उसका बता रहे हैं यहाँ पर में कि उसकी कितनी रेंज है, तो 90 से 120 तक। लेकिन जो डायस्टोलिक है जब वो फैलता है तो मतलब आपकी जो धमनियों पे जो प्रेशर आ रहा है वो नाप रहा होता है वो, तो वो आप लोगों का कितना हो सकता है फ्रेंड्स, साठ से अस्सी तक रह सकता है, साठ से अस्सी तक रह सकता है। ओके, तो अब मैं यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो आप लोगों का डायस्टोल, आप लोगों का सिस्टोलिक है सबसे पहले आ गया भाई, ठीक है, सिस्टोलिक जो है आप लोगों का वो नब्बे से एक सौ बीस तक हो सकता है एच जी, ओके, और डायस्टोलिक जो है आप लोगों का वो हो सकता है आप लोगों का साठ से अस्सी तक का, इसको नॉर्मल माना जाता है एच जी। तो आप बताओ इनमें से किसको नॉर्मल आप लोग मानोगे, आप लोग कमेंट करके बताओ इसमें से किसको मानोगे आप लोग नॉर्मल वाला, आप लोग बता दीजिए आप लोग क्या मानोगे। एक बार लाइक एंड शेयर जरूर कर देंगे फ्रेंड जितने भी लोग देख रहे हैं यहाँ पर मैं, ठीक है, आप लोग जल्दी जल्दी से। बहुत बढ़िया फ्रेंड, देखिए यहाँ पर मैं आप, मैं अगर सिस्टोलिक की बात करूँ तो 120 का हम लोगों ने ले लिया यहाँ पर मैं, और इसका भी सबसे हाईएस्ट वाला ले लिया हमने यहाँ पर मैं, तो ये नॉर्मल माना जाएगा। इससे कम ज़्यादा हुआ तो फिर आपको समझ आना कि ब्लड प्रेशर वाली प्रॉब्लम है यहाँ पर मैं, ठीक है। चलिए तो ये हो गया आपका। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं आगे बढ़ने से पहले कि भाई हम लोग जो है बिहार जो, अगर आप bihar shikshak की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स और आप लोग आपका सिलेक्शन पक्का करना चाहते हो तो Teaching pariksha के साथ में आप लोग जो है फ्रेंड्स जुड़ सकते हो, ठीक है। छः महीने का कोर्स जो है वो नाइन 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 का है आप लोगों का। ये केवल और केवल सिलेबस आपका जो नोटिफिकेशन है उससे आने आने तक के लिए है प्राइस ये, फिर उसके बाद में बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आप छः महीने या फिर एक साल के लिए आप लोग यहाँ पर में ऑप्ट कर सकते हो। Seven six one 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 zero one one zero one number पे आप कॉल करके जानकारी ले सकते हो। इसके अलावा आप लोग Teaching pariksha ऐप डाउनलोड कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर से, वहाँ मिल जाएगा। Teaching pariksha का जो टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप, ठीक है, टेलीग्राम के ऊपर में आप लोग Teaching pariksha, टेलीग्राम के ऊपर में Teaching pariksha ऑफिशियल सर्च करना है आप लोगों ने टेलीग्राम पे, ठीक है, Teaching pariksha ऑफिशियल, परीक्षा ऑफिशियल ये सर्च करना है आप लोगों ने, आप लोगों को मिल जाएगा। इंस्टाग्राम के ऊपर में भी आप लोग जुड़ सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी Teaching pariksha सर्च करोगे आपको मिल जाएगा, ठीक है। लास्ट में फ्रेंड्स जाते जाते मैं आप लोगों को फिर से बताना चाहूँ कि अगर है ख्वाब की ख्वाहिश तो जागना सीखो, यूं आंख मूंद के सोने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। दिए दियो से जलाकर जमीन रोशन कर, दिए जमीन में बोने से कुछ नहीं होगा। अपनी हार, अपनी कमियों को ढूंढो, ठीक है, किसी की जीत पे रोने से कुछ नहीं होगा आप लोगों का, ठीक है। मेहनत करना पड़ता है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं, तब जाके जो है रिजल्ट मिलता है। समुद्र मंथन होगा ना तब जाके अमृत निकलता है उसमें से, मेहनत करनी पड़ती है। अगर बाकी लोग मेहनत कर रहे हो और आप आराम कर रहे हो तो आपको नहीं मिलेगा, बाकी लोग आगे निकल जाएंगे और फिर बाद में आप यही सोचते रहोगे कि उनकी तो किस्मत अच्छी थी इस वजह से निकल गया। आज मैं आपसे कह रहा हूँ कि आज आप लोगों के पास में मौका है, ठीक है, मौका है आपके पास में, जब वैकेंसी आई हुई है, जब वैकेंसी चली जाएंगी और सिलेक्शन नहीं होगा ना, तब मैं आपको लिख के दे सकता हूँ, इतने क-, दस साल से ज़्यादा हो गया पढ़ाते पढ़ाते, लाखों बच्चों को पढ़ाने के बाद मैं एक एक्सपीरियंस से बता सकता हूँ आपको, बाद में अफसोस होता है कि काश उस समय पढ़ लिया होता जब सर पढ़ा रहे थे, ठीक है, काश उस समय कर लिया होता मेहनत जब समय था, ठीक है। बस अगले ही दिन आ जाएगा आपको ये अ-, अफसोस कि यार काश ये सपना हो, वापस से वो दिन आ जाए और वापस से मैं जो है आपको जाके कर लूँ, वापस से पढ़ा, वापस से मैं जो है, अ, एक मौका और मिल जाए, एक महीने का समय और मिल जाए और मैं प-, पढ़ दूँ, आप पढ़ा लूँ आपको, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं ऐसे ही आपको पढ़ाता रहूँगा, आप लोगों का मोटिवेशन अगर मिलता रहा मुझे यहाँ पर मैं, ठीक है, पढ़ाने का भी, तो ऐसी ही पूरी मेहनत लगा दूंगा। एक एक बार सभी लोग, जितने भी लोग यहाँ पर मैं देख रहे हैं, सभी लोग एक एक बार वापस से सभी जगह पे शेयर कर देंगे, जहाँ भी आप लोग शेयर कर सकते हो। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देंगे फ्रेंड्स, ठीक है, ताकि, अ, मुझे भी लगे कि यार हाँ आप लोग पढ़ रहे हो अच्छे से, आप लोगों को भी वीडियोज़, अ, के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। इसके अलावा जो है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स कि और क्या-क्या आप लोग पढ़ना चाहते हो, कैसे पढ़ना चाहते हो। कमेंट्स का भी इंतज़ार रहेगा आप लोगों के। जितने भी अभी सत्रह सौ लोग देख रहे हैं यहाँ अभी बचे हुए, अभी कई सारे लोग तो जा रहे हैं धीरे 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 धीरे, क्लास खत्म हो गई, क्लास खत्म हो गई करके, लेकिन सभी लोगों का मेरे को कमेंट चाहिए अभी के अभी। जैसे ही क्लास में बंद करूंगा वैसे ही आप लोगों के कमेंट्स चाहिए कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा और क्या आप लोग और आगे में पढ़ना चाहते हो मुझसे, ठीक है। तो जो आप लोग कहोगे वो मैं आप लोगों को पढ़ा भी दूंगा, ठीक है। तो आप लोग जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं जुड़ सकते हो। बाकी आप लोगों के कमेंट्स का इंतज़ार है मुझे, कमेंट्स का। तीन घंटे की क्लास थी सर आज, बिल्कुल अभी ढाई बजे की एक क्लास है दूसरी वाली, इसी वजह से यहाँ पर मैं रोकना पड़ रहा है। ढाई बजे जो है वो हिंदी वाले मैम की क्लास है, तो आप लोग हिंदी का जो लोग करना चाहते हैं वो लोग कर सकते हैं। मैं करंट अफेयर्स करवा दूंगा आप लोगों को, वो भी आप लोग मुझे कमेंट करके बता देना कि कितने लोग चाहते हैं कि करंट अफेयर्स भी पढ़ा दूँ, ठीक है। चलो, thank you very much friends, take care and bye, God bless you all, thank you very much friends, thank you.
नहीं, आज पाँच बजे नहीं, आज पाँच, अच्छा आज पाँच बजे एक मैराथन है, जो भी लोग सीटेट वगैरह के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वो मैराथन में आ सकते हो। अंकुर सर, रितिका मैम, ठीक है, और संजीव सर आप लोगों की मैराथन लेने वाले हैं, तो वो भी आप लोग कर सकते हो, ठीक है। चलो, thank you, bye, take care, God bless you all, thank you.